अब मैं प्राइमरी एक्टिविटीज की बात करूं, मैंने उसमें भी आपको बताया था कि भाई कोई भी इंसान कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है तो उसके पीछे की ज्योग्राफी होती है उधर, है ना। जहां जैसी ज्योग्राफी होगी वहां वैसी एक्टिविटीज आपको जो है परफॉर्म होती दिखेंगी। तो आपको किसी किसी फील्ड में ना बहुत ज्यादा इनोवेशन चाहिए होता है, टाइम टू टाइम आपको नई नई चीजें सीखनी पड़ती हैं, नई नई चीजों का, नई नई मशीनों का जो है आपको इनोवेशन करना पड़ता है, ताकि जो पुरानी जो टेक्नोलॉजी है उससे देखो पुरानी जो टेक्नोलॉजी है उससे बेहतर वाली टेक्नोलॉजी आएगी तभी तो इनोवेशन बोलेंगे ना हम उसको। लेकिन अगर मैं बात करूं high technology large scale industries की, जहां पर पॉपुलेशन कम होती है या फिर जहां पर पॉपुलेशन बहुत हाई अमाउंट पर काम करती है, फॉर एग्जाम्पल स्विट्जरलैंड की हम बात करें तो यहां पर लोग जो है बहुत हाई पे किया जाता है यहाँ पे। हेलो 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 मेरे प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? हमारी इस Mind Map की प्यारी सी सीरीज में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सर आज क्या पढ़ाने वाले हो, आज कौन सा चैप्टर जो है पढ़ाने वाले हो? तो पिछले लेक्चर को याद करो थोड़ा सा, मैं हमेशा बोलता हूं भाई कनेक्ट कर लिया करो, थोड़ा सा मदद मिलती है समझने में, थोड़ी सी आसानी होती है। तो पिछले क्लास की मैं बात करूं, पिछले क्लास में हमने प्राइमरी एक्टिविटीज के बारे में बात की। तो बेसिकली हमने क्या किया था, हमने जो ह्यूमन एक्टिविटीज हैं, स्पेशली मैं इकोनॉमिक एक्टिविटीज की बात करूं तो उनको हमने अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड कर लिया, जिसमें प्राइमरी एक्टिविटीज थी, हमारी सेकेंडरी एक्टिविटीज थी और हमारी टर्शियरी एक्टिविटीज थी। इन तीनों एक्टिविटीज के बारे में हमने हम आगे चल के डिटेल में जानेंगे। प्राइमरी एक्टिविटी के बारे में बात करूं, मैं प्राइमरी एक्टिविटीज के बारे में बात करूं, इसको हमने डिटेल में पढ़ा पिछली क्लास में। अच्छा, अब बारी किसकी है भाई? तो आप देख सकते हो अब बारी है हमारी सेकेंडरी एक्टिविटीज की। किसकी बारी है भाई? तो आप देख सकते हो <clears throat> हमारी जो सेकेंडरी एक्टिविटीज जो है इनकी बारी है, इसके बारे में हम जो है डिटेल में बात करने वाले हैं। सर क्या बात करेंगे इसके बारे में? तो भाई देखो वो तो मैं आपको बताऊंगा, ऑब्वियस सी बात है, पूरी जो आउटलाइन है वो क्लियर करवाऊंगा। तो ये चैप्टर आपने पढ़ रखा है, कब पढ़ रखा है? तो भाई आपने एक चैप्टर पढ़ा था क्लास टेंथ में, sectors of the Indian economy. पिछले भी क्लास में हमने मैंने बात की थी इस चैप्टर के बारे में, वहां पे आपके बेसिक क्लियर हो गए होंगे। जो भी बच्चे मेरे को देख रहे हैं अब उनमें से 90% ऐसे बच्चे होंगे इनको सेकेंडरी एक्टिविटीज के बारे में, प्राइमरी एक्टिविटीज के बारे में, टर्शियरी एक्टिविटीज के बारे में बेसिक सी चीजें पता है, बेसिक सी डेफिनेशन पता है। जैसे प्राइमरी की हम बात करें तो उसमें हम नेचुरल रिसोर्सेज को जो है एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, नेचुरल रिसोर्सेज का जो एक्सप्लोइटेशन करके उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर वही मैं सेकेंडरी एक्टिविटीज की बात करूं तो इन जनरल डेफिनेशन की यही है भाई, हम क्या कर रहे हैं बेसिकली, हम एक लेवल ऊपर जा रहे हैं, हम जो रॉ मटेरियल है हमारे पास उसकी हम फॉर्मेशन चेंज कर रहे हैं, उसकी फॉर्म चेंज कर रहे हैं और उसको एक बेटर फॉर्म में जो है कन्वर्ट कर रहे हैं। क्लियर हुआ? तो उसको हम जो है क्या बोल देते हैं, सेकेंडरी एक्टिविटीज बोल देते हैं। तो अभी हम इंट्रोडक्टरी पार्ट में इसके बारे में और बात करेंगे। सबसे पहले ये देख लेते हैं कि इस चैप्टर में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं, क्या क्या किन किन चीजों की जो हम गुफ्तगू करेंगे भाई, किन किन चीजों के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले भाई इंट्रोडक्शन में थोड़ा सा इस चैप्टर के बारे में हम बात करेंगे, ऑलरेडी हमने कर लिया, और बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म होता है, मैन्युफैक्चरिंग, है ना, क्योंकि जब सेकेंडरी एक्टिविटी की बात होती है तो ये जो टर्म है मैन्युफैक्चरिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसके बिना तो सेकेंडरी एक्टिविटी है ही नहीं। सेकेंडरी एक्टिविटी कब स्टार्ट होती है? जब हम मैन्युफैक्चरिंग का नाम लेते हैं। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है। फिर भाई जो बड़ी बड़ी जो लार्ज इंडस्ट्रीज होती हैं इनकी क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, है ना, मैन्युफैक्चरिंग की क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, क्या पहचान होती है इनकी, ठीक है। और फिर हम बात करेंगे, क्या करेंगे हम फिर जो है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज जो है जहां पर सेकेंडरी एक्टिविटीज को परफॉर्म किया जा रहा है तो उसको पूरा जो हम क्लासिफिकेशन करेंगे, है ना, इसको अलग अलग बेसिस पे जो हम डिवाइड कर लेंगे। तो ये सारी जो चीजें हैं हम इस चैप्टर में जो है पढ़ने वाले हैं। तो भाई मैं गारंटी से कहता हूं स्टार्टिंग से लेके एंड तक आपको बने रहना है, आपको एक एक चीज जो है इस चैप्टर से रिलेटेड समझ में आ जाएगी। तो चलिए अब हम बात करते हैं सेकेंडरी एक्टिविटीज के बारे में। अच्छा, अगर सेकेंडरी एक्टिविटीज के बारे में हम बात करें तो ये भी आपने सुन रखा है भाई, ऐसा तो है नहीं कोई नया नई चीज है। सेकेंडरी एक्टिविटीज की हम बात करें तो याद करो आपने जो चैप्टर पढ़ा था sectors of the Indian economy, उसमें आपने सेकेंडरी एक्टिविटीज के बारे में सुना होगा या फिर पढ़ा भी था, डिटेल में पढ़ा था। तो इसके बारे में जो हम आज डिटेल में पढ़ने वाले हैं, मतलब आज देखो सेकेंडरी एक्टिविटीज के बारे में ऑलरेडी आपने इन जनरल पढ़ रखा है। अगर मैं आपसे मतलब पूछूं, इतनी बेसिक से कॉन्सेप्ट का मतलब पूछूं तो आप शायद बता दोगे मेरे को, सर सेकेंडरी एक्टिविटीज वो एक्टिविटीज होती हैं जिसमें जो है कोई भी एक रॉ मटेरियल जो होता है उसको फाइनल फिनिश्ड गुड्स में जो है कन्वर्ट किया जाता है, उसकी फॉर्मेशन चेंज कर दी जाती है। अगर इन जनरल डेफिनेशन की बात करूं तो आज हम क्या करेंगे, आज हम ये जो सेक्टर है पूरा सेकेंडरी सेक्टर जो है उसको हम पूरा डिवाइड करेंगे और अंदर घुस के जो है उसको समझने की कोशिश करेंगे, मतलब डिटेल डिटेल में जाएंगे। अब तक क्या था, अब तक सिर्फ आपने जो है इन जनरल पढ़ रखा था, ऊपर ही ऊपर पढ़ रखा था। यही तो डिफरेंस है यार क्लास टेंथ में और क्लास ट्वेल्थ में। क्लास ट्वेल्थ में थोड़ा सा लेवल बढ़ जाता है। और मैं अगर क्लास ट्वेल्थ की ह्यूमन ज्योग्राफी की बात करूं, और ये तो बहुत ज्यादा सिंपल है, अगर जैसे अभी हम बात करें तो अभी हम ह्यूमन ज्योग्राफी के बारे में पढ़ रहे हैं, और मैं हमेशा कहता हूं कि थोड़ा सा ना अपने पॉइंट से मत भटका करो। अभी हम ह्यूमन ज्योग्राफी में किसके बारे में बात कर रहे हैं, ह्यूमन एक्टिविटीज के बारे में बात कर रहे हैं। अच्छा, अब ह्यूमंस है, है ना, वो एक्टिविटीज परफॉर्म कर रहे हैं। और पिछले ही चैप्टर में मैंने आपको क्या बताया था, इसके पिछले वाले चैप्टर की मैं बात करूं, ह्यूमन डेवलपमेंट्स की बात करूं मैं, तो मैंने आपको बताया था कि हम ह्यूमंस जो है कुछ ना कुछ एक्टिविटीज परफॉर्म करते रहते हैं, है ना। और यह भी होता है कि भाई जो इंसान कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है, अब मैं प्राइमरी एक्टिविटीज की बात करूं, मैंने उसमें भी आपको बताया था कि भाई कोई भी इंसान कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है तो उसके पीछे की ज्योग्राफी होती है उधर, है ना, जहां जैसी ज्योग्राफी होगी वहां वैसी एक्टिविटीज आपको जो है परफॉर्म होती दिखेंगी। तो थोड़ा सा कनेक्ट कर लिया करो कि हम ह्यूमन ज्योग्राफी में बेसिकली इकोनॉमिक ज्योग्राफी के बारे में बात कर रहे हैं, ह्यूमन ज्योग्राफी के जो सिस्टर डिसिप्लिन हैं उसके बारे में हम जो है बात कर रहे हैं, ठीक है ना। चलिए तो सेकेंडरी एक्टिविटीज ये टॉपिक है हमारा, टॉपिक है, चैप्टर है पूरा का पूरा, आपके यूनिट का एक पार्ट है। तो सेकेंडरी एक्टिविटीज की हम बात करें तो इन जनरल आपको सेकेंडरी एक्टिविटीज के बारे में पता है। तो अगर मैं बात करूं भाई, कोई भी अगर इकोनॉमिक एक्टिविटी हो, कोई भी एक्स वाई जेड, कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी हो, चाहे वो प्राइमरी एक्टिविटी है, चाहे वो सेकेंडरी एक्टिविटी है, चाहे वो टर्शियरी एक्टिविटी है, चाहे वो क्वाटरनरी एक्टिविटी है। अब देखो यहां पर ना कंफ्यूज मत होना, टर्शियरी और क्वाटरनरी ये दोनों ही एक दूसरे से कनेक्टेड है। एक आप बोल सकते हो एक पार्ट है, हम बात हम बोल सकते हैं क्वाटरनरी जो है सर्विस सेक्टर का या फिर टर्शियरी सेक्टर का एक पार्ट बोल सकते हो आप, इस चैप्टर का ही एक हिस्सा है, अलग से नहीं पढ़ रहे हम, थोड़ा सा कनेक्ट करना चीजों को, आपको एक एक चीज जो है समझ में आएंगी। अच्छा, अब जो जितनी भी एक्टिविटीज हो रही हैं, इन एक्टिविटीज का जो मेन मकसद होता है, मेन एम जो होता है वो क्या होता है? तो भैया आपको पता है भाई, जब ये सारी एक्टिविटीज परफॉर्म की जा रही हैं तो ऑब्वियसली बात है अपनी नीड्स को सेटिस्फाई करना, और अपनी नीड्स को सेटिस्फाई हम कैसे करेंगे? तो ऑब्वियसली बात है हम जो रिसोर्सेज है, है ना, उनको ऑब्टेन करेंगे और उनको अच्छे से यूटिलाइज करेंगे, और यूटिलाइज करके क्या करेंगे भाई, अपने पर्पस के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए जो यूज करेंगे, है ना। मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको, जैसे पिछले क्लास, पिछले यूनिट की हम बात करें, पिछले यूनिट का जो चैप्टर था प्राइमरी एक्टिविटी, उसमें मैंने आपको क्या बताया था, क्या बताया मैंने जस्ट अभी थोड़ी देर पहले बताया आपको, क्या बताया भाई कि प्राइमरी एक्टिविटी की अगर हम बात करूं तो प्राइमरी एक्टिविटीज कौन सी एक्टिविटीज होती हैं जिसमें हम जो नेचुरल चीजें जो है, है ना, जो आपको नेचुरल रिसोर्सेज दिख रहे हैं आपको, उनको हम क्या कर रहे हैं, उनको यूटिलाइज कर रहे हैं, उनको एक्सप्लॉइट करके जो है अपनी जरूरत के लिए यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो वो नेचुरल रिसोर्सेज हो गए। अब कहीं ना कहीं वो रिसोर्स है ना, अब रिसोर्स की डेफिनेशन क्या होती है, यहां पे एक शब्द यूज हुआ है रिसोर्सेज। रिसोर्सेज की डेफिनेशन याद करो, आपने क्लास टेंथ में पढ़ी थी कि भाई कोई भी ऐसी चीज जो हमारे नेचर में प्रेजेंट है और जो हमारी नीड्स को सेटिस्फाई कर रही है, उसको हम क्या बोल देते हैं, उसको हम रिसोर्सेज बोल देते हैं, संसाधन बोल देते हैं। तो जितनी भी आप देखते हो, जितनी भी एक्टिविटीज देख लो आप, चाहे प्राइमरी की मैं बात करूं, चाहे मैं सेकेंडरी की बात करूं, चाहे मैं टर्शियरी की बात करूं, ये सारी जो एक्टिविटीज हैं इनका मेन एम क्या होता है भाई, तो भैया हम क्या करते हैं, हम रिसोर्सेज को ऑब्टेन करते हैं, उनको यूटिलाइज करते हैं और उनको जो है क्या करते हैं, यूटिलाइज करने के बाद अपने सर्वाइवल के लिए, है ना, अपनी लाइफ को आगे बढ़ाने के लिए, कैसे लाइफ आगे बढ़ेगी, अपनी लाइफ को थोड़ा सा कंफर्टेबल बनाने के लिए इन सारी चीजों का इस्तेमाल करते हैं। जैसे प्राइमरी एक्टिविटीज की हम बात करें तो हम खेती करते हैं, खेती एग्रीकल्चर की हम बात करें, फार्मिंग की हम बात करें, it's a kind of primary activity. क्यों? क्योंकि हम नेचुरल रिसोर्सेज को यूटिलाइज कर रहे हैं। अच्छा, अब मैं एक बहुत ही प्यारा सा एग्जांपल लेता हूं। मान के चलिएगा आपने जो है शुगर केन की फार्मिंग की, आपने खेती की, आपने शुगर केन की, गन्ने की। अब जब आपने गन्ना लगाया, लेट्स से हाँ यूपी ले लेते हैं, यूपी में आपने जो है गन्ने की खेती की, क्योंकि यूपी बहुत बड़ा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है शुगर केन का, यूपी महाराष्ट्र वगैरह। तो यहां पर हम यूपी का एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो यूपी में आपके बहुत बड़े बड़े क्या है भाई, फील्ड्स हैं, खेत हैं, आपके लैंड्स हैं बहुत बड़े बड़े, और वहां पर आपने गन्ने की खेती की। अब जब आप गन्ने की खेती परफॉर्म कर रहे हो तो वो जो एक्टिविटी होगी उसमें क्या कर रहे हो आप, आप जो है गन्ने को ऑब्टेन कर रहे हो, गन्ना आपका रिसोर्स हो गया, उसको आप ऑब्टेन ऑब्टेन कर रहे हो और उसको जो है मार्केट में बेच रहे हो जाके, ठीक है, वो एक प्राइमरी एक्टिविटी होगी, ठीक है सर। अब हुआ क्या, आपका एक दोस्त है जिसकी क्या है, जिसकी एक पूरी मिल है गन्ने की, जो क्या करता है गन्ने को पूरा जो है <clears throat> मैन्युफैक्चर करके, पूरा जो उसकी फॉर्म चेंज करके अलग अलग प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट करता है। लेट्स से वो उसकी शुगर बना रहा है, चीनी बना रहा है, उसकी जैगरी, गुड़ वगैरह वो सब बना रहा है। तो यहां पर जो ये फॉर्मेशन, जो फॉर्मेशन चेंज हो रही है यहां पर, यहां पर चीजों की जब फॉर्मेशन चेंज हो जाती है तो वो पार्ट किसका हो जाता है, सेकेंडरी का पार्ट हो जाता है। लेट्स से अब मैं ये तो बोल नहीं सकता आपसे कि चीनी जो है वो पेड़ पे लगता है, चीनी पेड़ पे लगती है क्या, है ना, जो गुड़ होता है गुड़ या फिर जैगरी जो होती है वो पेड़ पे लगती है क्या, नहीं नहीं, उसको पूरा प्रोसेस करके बनाया जाता है। यानी कि जब भी कोई रॉ मटेरियल है, जो भी कोई कच्चा माल है, उसकी जब फॉर्मेशन चेंज हो रही होती है वो अपनी फॉर्म चेंज कर देता है, और जब वो फॉर्म चेंज कर रहा होता है तो उस पूरा एक प्रोसेस होता है, उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, उस पूरे प्रोसेस को हम बोलते हैं सेकेंडरी एक्टिविटी, है ना। ये बहुत ही प्यारा एग्जांपल है। मतलब आपने गन्ने की खेती की तो वो प्राइमरी एक्टिविटी में फॉल करेगा। आपका जो दोस्त है उसकी पूरी गन्ने की मिल है, अब वो क्या कर रहा है, उस मिल में जैसे गन्ने जाएंगे तो सीधा जो है चीनी, है ना, शुगर, जैगरी, गुड़, ये सब बन के निकलेंगे। तो पूरा एक प्रोसेस हुआ होगा, गन्ने ने अपनी फॉर्मेशन चेंज की, पूरी फॉर्म ही चेंज कर ली और वो चीनी में कन्वर्ट हो गया, वो जैगरी में कन्वर्ट हो गया, वो गुड़ में कन्वर्ट हो गया। तो ये जो प्रोसेस है ना कि जब रॉ मटेरियल को, कच्चे माल को जो है हम क्या कर रहे हैं भाई, पूरा है ना फिनिश्ड गुड्स में कन्वर्ट कर रहे हैं, एक आ, खाने के लिए, मतलब जो होता है ना एक एंड जो प्रोडक्ट होता है उसमें कन्वर्ट कर रहे हैं, तो पूरी जो प्रोसेस होती है वो क्या होती है भाई, वो जो है सेकेंडरी एक्टिविटी का पार्ट हो जाती है। एक एग्जांपल और ले लेते हैं, ठीक है, चलो ठीक है, मैं मान के चलो मैं टी शर्ट पहना हूं। अब मैं जो टी शर्ट पहना हुआ ये किसकी बनी, कॉटन की टी शर्ट है। अब कॉटन कहां लगती है, अब ऐसा तो है नहीं आप बोलोगे सर ये टी शर्ट जो है पेड़ पर लगी होगी, आपने पेड़ से, है ना, पेड़ से आपने तोड़ के जो है ये टी शर्ट पहन रहे हो, ऐसा बोल सकते हो? नहीं बोल सकते ना। पेड़ पे क्या लगता है? पेड़ पे भाई कॉटन लगती है, और ये जो टी शर्ट है वो कॉटन की बनी हुई है, ठीक है। कॉटन को पहले निकाला होगा, पूरी जो प्रोसेस होती है स्पिनिंग स्पिनिंग करते हैं उसको, वो सिलाई कताई बुनाई वगैरह जो होता है ना, पूरी जो प्रोसेस होती है, उस प्रोसेस के बाद जो है टी शर्ट बनी होगी, ठीक है। तो वो जो प्रोसेस हो गया, ये टी शर्ट बनने का जो प्रोसेस था कि भाई हमें खाली क्या मिला था, हमें खाली कॉटन मिला था, उस कॉटन से हमने कैसे जो है हमने ये टी शर्ट बना ली, तो वो पूरा एक प्रोसेस रहा होगा कि भाई उस कॉटन की फॉर्मेशन चेंज हो गई, वो टी शर्ट में हमने कन्वर्ट कर दी। तो किसी भी रॉ मटेरियल को जब हम उसकी फॉर्म चेंज कर देते हैं, है ना, और उसको जो है बेहतर बना देते हैं, और या फिर आप बोल सकते हो उसको हम फिनिश्ड गुड्स में कन्वर्ट कर देते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम जो है SECONDARY ACTIVITIES का पार्ट बोल देते हैं। उसमें क्या होता है बेसिकली, इसमें मैन्युफैक्चरिंग होती है, इसमें क्या होता है प्रॉपर जो है मैन्युफैक्चरिंग होती है, इसलिए हम इसको मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर भी बोलते हैं, मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज भी बोलते हैं। क्लियर हुआ? चलिए बहुत अच्छी बात है। अच्छा अब मैं बात करूं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा इंट्रोडक्टरी पार्ट ज्यादा हो गया है ना, चलो कोई बात नहीं। अच्छा हम बात करें SECONDARY ACTIVITIES की, मैं बात करूं तो ये ये वैल्यू को ऐड करती है, ऑब्वियसली बात है, वैल्यू ऐड करती है। अब मैं कॉटन की बात करूं, गन्ने की बात करूं, गन्ने को आप चाय में नहीं डाल सकते ना कि भाई एक काम करते हैं कि भाई चीनी चीनी है नहीं, चीनी खत्म हो गई, गन्ना रखा हुआ है, एक काम करते हैं चाय में ना गन्ने का रस डाल देते हैं, गन्ने का जो जूस होता है वो डाल देते हैं, भाई गन्ने से चीनी बनती है, तो ऑब्वियसली बात है हम डायरेक्टली हम गन्ना डाल देते हैं उसमें, मिठाई में गन्ना गन्ने का जूस डाल देते हैं, कुछ भी बन रहा है उसमें आप गन्ने का जूस थोड़ा डाल सकते हो ये बोल के कि भाई ये सारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो गन्ने के ही बनते हैं, तो भाई इसकी जगह गन्ने इस्तेमाल कर लेते हैं। समझ में आया ना? गन्ने को हमें और बेहतर, हमें उसको और बेहतर जो है उसमें वैल्यू ऐड करनी पड़ेगी, उसकी फॉर्म चेंज करनी पड़ेगी। तो सेकेंडरी एक्टिविटी की हम बात करें तो ये क्या करता है, इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है वैल्यू को ऐड करना, सिंपल सी बात है, ठीक है। चलिए, तो ये नेचुरल रिसोर्सेज को ट्रांसफॉर्म कर देता है और जो रॉ मटेरियल जो होते हैं उनको और बेहतर बनाता है ताकि हम जो है और अच्छे से इस्तेमाल कर पाए, है ना। अब कॉटन थोड़ा ना मैं पहनूँगा भाई, कॉटन को जब आप तक जब तक आप कॉटन को पूरा प्रोसेस करके, है ना, सिलाई कताई बुनाई वगैरह करके जो है प्रॉपर तरीके से टी शर्ट नहीं बनाते, तो मैं कैसे करके कैसे जो है कॉटन को इस्तेमाल कर सकता हूं। कॉटन तो रॉ मटेरियल है ना, कच्चा माल है वो तो, ठीक है। चलिए, तो ये दो एग्जाम्पल जो है कॉटन वाला और ये शुगर वाला, ये एग्जाम्पल याद रखना। चलिए बहुत अच्छी बात है। <clears throat> अच्छा, अगर मैं मैन्युफैक्चरिंग की मीनिंग की बात करूं, what do you mean by manufacturing, क्योंकि जो सबसे क्रूशियल पार्ट होता है, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है SECONDARY ACTIVITIES का, वो क्या होता है, वो मैन्युफैक्चरिंग हो जाता है। आपने ये शब्द तो सुना होगा मैन्युफैक्चरिंग, तो मैन्युफैक्चरिंग में बेसिकली होता क्या है, है ना। तो देखो, जैसे पुराने टर्म की हम बात करें तो मैन्युफैक्चरिंग का मतलब हमेशा ये नहीं होता कि कोई भी चीज बन रही है वो हम आ, आ, मशीन से बना रहे हैं, मशीन से कोई चीज बनेगी तभी जो है उसको आप मैन्युफैक्चरिंग बोलोगे, ऐसा नहीं होता। मैन्युफैक्चरिंग का सिंपल सा मतलब होता है कोई भी चीज की आप फॉर्म फॉर्म चेंज कर रहे हो, भले ही वो आप हाथों से बना रहे हो, लेकिन उसकी पूरी फॉर्मेशन चेंज हो रही है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आज के टाइम पर तो मशीनों से टी शर्ट वगैरह कपड़े वगैरह बनते हैं, लेकिन आज से सौ डेढ़ सौ साल पहले की बात करें जब मशीनें वगैरह नहीं आई थी, तो उससे पहले क्या था, सिलाई कताई बुनाई सब हाथों से हुआ करता था, है ना, और लोग किया करते थे हाथों से अपने, तो वो भी तो एक तरह की मैन्युफैक्चरिंग थी ना, ठीक है, समझ में आया। तो अगर मैं बात करूं मैन्युफैक्चरिंग की, तो यहां पे लिटरली इसका जो मीनिंग जाओगे, इसके शब्द पे जाओगे, तो यहां पे इसका सीधा सा मतलब होता है टू मेक बाय हैंड, मतलब कोई भी चीज जो है हाथों से बनाना। लेकिन हुआ क्या भाई, हुआ ये कि टाइम के साथ साथ डेफिनेशन भी चेंज हो जाती है। अब हाथों से कौन चीज बनाता है, बहुत कम लोग जो है वो हाथों का इस्तेमाल करते हैं। अब तो जब बल्क में आप कोई चीज बना रहे होते हो तो उसके लिए अलग अलग मशीनें आ गई हैं। तो अब देखो यहाँ पे, <clears throat> अब जब जैसे आप प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट की बात करोगे तो आज के इस कॉन्टेक्स्ट में मैन्युफैक्चरिंग का मतलब जो है पूरी तरह से बदल गया है। अब यहां पर हम क्या कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग का मीन क्या मतलब हो गया आप, तो यहां पर सीधे सा मतलब है conversion of raw material into more useful and valuable fabricated articles with the help of machines. समझ में आ गया? यानी कि आप रॉ मटेरियल को, रॉ मटेरियल मतलब कच्चा माल, मतलब कच्चा माल जब भी आता है, रॉ मटेरियल जब भी आता है, तो सीधा वही एग्जांपल आपके माइंड में आ जाना चाहिए, है ना। क्या सर कच्चा माल मतलब चीनी की बात कर रहे हो सर, चीनी चीनी नहीं गन्ने की बात कर रहे हो सर, है ना। और कच्चे माल की हम बात करें तो कॉटन, कॉटन भी क्या एक रॉ मटेरियल है, कच्चा माल है, ठीक है। तो आप उस रॉ मटेरियल को और ज्यादा यूजफुल बना रहे हो। कैसे यूजफुल बना रहे हो? तो भाई मैन्युफैक्चरिंग करके, है ना। उसको क्या करके उसमें और ज्यादा वैल्यू ऐड कर रहे हो, उसको फैब्रिकेट कर रहे हो, मतलब उसको बदल रहे हो पूरी तरह से, बनावट उसकी बदल रहे हो, ठीक है। और क्या कर रहे हो आप, और उसको जो है आप with the help of machines. अब यहां पर देखो, अब यहां पर हैंड का इस्तेमाल नहीं हो रहा, अब यहां पे मशीन्स का इस्तेमाल हो रहा है, है ना। आजकल हर काम के लिए जो है ज्यादातर आप देखोगे जितनी भी डेवलप्ड इकोनॉमीज है, मैं डेवलपिंग की बात नहीं कर रहा, डेवलपिंग इकोनॉमीज में अब भी आपको बहुत सारे लोग ऐसे मिल जाएंगे जो अभी भी हाथों से मैन्युफैक्चर मैन्युफैक्चरिंग का काम करते हैं। कुछ जो चीजें होती है ना, जैसे उसके बारे में हम बात करेंगे, जो छोटे मोटे जो आप बोल सकते हो इंडस्ट्रीज वगैरह जो होती है छोटी मोटी, या फिर जो घर पे जो होता है ना हाउस होल्ड जो वर्कर्स जो होते हैं घर पे काम करते हैं अपना, तो वो अभी भी हाथों से बनाते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं डेवलप्ड कंट्रीज की, तो आज वहां पे अगर आप देखोगे तो भाई वहां पे मैक्सिमम जो लोग हैं वो मशीनों पर ही डिपेंड करते हैं, वो मशीनों से ही जो है चीजों को मैन्युफैक्चर करते हैं। तो उसी की बात हो रही है। तो आज के टाइम पर पूरे आज के इस कॉन्टेक्स्ट में प्रेजेंट डे की मैं बात करूं तो यहां पर मैन्युफैक्चरिंग का पूरा जो मतलब जो है बदल चुका है, ठीक है। अच्छा, अब यहां पे किस किस का इस्तेमाल होता है? अब भाई बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं ना, ऑब्वियसली बात है कि आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो तो ऐसा थोड़ा ना सिर्फ मशीन है, जैसे जैसे आपकी इंडस्ट्री ग्रो होने लगती है, आपकी आ, आप और ज्यादा ग्रो करते हो तो आप देखोगे बहुत सारी चीजें ऐड होने लगती हैं। तो भाई ऑब्वियसली बात है आपके यहाँ पर मशीन है तो ऑब्वियसली बात है पावर का इस्तेमाल होगा, है ना, पावर का एप्लीकेशन होगा। पावर मतलब यहाँ पे बिजली की बात हो रही है, है ना। अब बिजली कैसे भी हो सकती है भाई, या तो आप कोल का इस्तेमाल कर रहे हो, पेट्रोलियम का इस्तेमाल कर रहे हो, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल कर रहे हो, तो पावर का इस्तेमाल होगा, है ना। मास प्रोडक्शन चाहिए होगा, है ना। अब भाई यहाँ पे आप सोच होता क्या है, अब यहाँ पे जब आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे होते हो तो एक जैसे प्रोडक्ट का है ना, mass production of the identical products and जैसे फॉर एग्जांपल टी शर्ट का मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है तो ऑब्वियसली बात है टी शर्ट का होगा ना मास लेवल पर। सोच के देखो, अगर आपके पास बीस हजार का ऑर्डर आया है टी शर्ट्स का, तो मशीन से बीस हजार का वो आइडेंटिकल प्रोडक्ट जो होते हैं, यानी कि टी शर्ट्स का आप मैन्युफैक्चरिंग करोगे ना, ऐसा तो है नहीं कि टी शर्ट का कर रहे हो फिर आपने शर्ट का कर दिया, है ना। आइडेंटिकल प्रोडक्ट्स का मतलब क्या है कि आप मैन्युफैक्चरिंग जो कर रहे हो वो एक एक जो आइडेंटिकल प्रोडक्ट जो है, मतलब एक जैसी जो चीजें हैं उनका ही आप प्रोडक्शन कर रहे हो। ऐसा नहीं है कि भाई आप अभी टी शर्ट का कर रहे हो, फॉर एग्जांपल आप टी शर्ट और शर्ट का आपका मार्केट है, फिर आपको लगा कि भाई नहीं नहीं टी शर्ट मार्केट शू भी करते हैं, है ना, शू तो बिल्कुल डिफरेंट हो गया, उसके लिए अलग मशीनें चाहिए होंगी। आप मतलब कपड़े बना रहे हो तो कपड़े का ही धंधा कर रहे हो आप, कुछ आइडेंटिकल जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनकी जो मैन्युफैक्चरिंग जो है आप मास लेवल पर कर रहे हो, तभी तो मशीनें रखी है आपने। अगर छोटे मोटे आपका ऑर्डर होता, पचास सौ का ऑर्डर होता तो, तो वो तो आप हाथ से बना लेते, लेकिन मास ऑर्डर है और मास ऑर्डर को फुलफिल सिर्फ मशीन्स कर सकती हैं, ठीक है। स्पेशलाइज्ड लेबर इन फैक्ट्री, आप फॉर एग्जांपल लेट्स से कि आप बहुत बड़े डिजाइनर हो, ठीक है। अब आपने जो एक कंपनी खोली जिसमें आप बहुत अच्छे अच्छे जो टी शर्ट्स हैं और शर्ट्स जो है वो बेचते हो आप। तो ऑब्वियसली बात है आपको और अपनी मतलब टीम को और ज्यादा एफिशिएंट बनाने के लिए, अपने प्रोडक्ट को और ज्यादा जो है वैल्यूएबल बनाने के लिए, टीम को नहीं प्रोडक्ट को और ज्यादा एफिशिएंट बनाने के लिए, तो आपके आप और भी तो डिजाइनर्स हायर करोगे ना जो उस काम में स्पेशलाइज्ड हो, है ना, उस काम में स्पेशलाइजेशन हो। जैसे फॉर एग्जांपल निफ्ट की हम बात करें, निफ्ट जो कॉलेज है वहां पे बहुत सारे डिजाइनर्स हैं, तो आप जाते हो कॉलेज में, है ना, प्लेसमेंट वगैरह होता है, तो वहां से कई सारे जो स्पेशलाइज्ड लोग जो हैं उनको हायर करते हो, उनको डिजाइन की बहुत अच्छी नॉलेज है। तो यहाँ पे आपको सारी जो चीजें जो है स्पेशलाइज्ड लेवल लेबर चाहिए होती है आपको, स्किल्ड और अनस्किल्ड लेबर चाहिए होती है आपको। तो ये सारी जो चीजें हैं वो आपको जरूरत होती है इन सारी चीजों की जब आप मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज में या फिर SECONDARY ACTIVITIES में जब आप, आप उतरते हो, ठीक है। तो I hope आपको इतनी चीजें हैं वो बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होंगी। आगे बढ़ते हैं बात, अब बात कर लेते हैं किसके बारे में, कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात कर लेते हैं कि भाई अगर एक हम लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो उसकी क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी, उसका क्या क्या आप बोल सकते हो उसमें चीजें होंगी, है ना। कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब क्या है क्या आप, मैं आपसे पूछूं कि आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है तो आप दस बातें बता दोगे अपने बारे में। तो अगर कोई एक लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, एक कोई लार्ज मैन्युफैक्चरिंग कोई सेटअप है, अब उस सेटअप में आपको ऐसे क्या क्या चीजें देखने को मिलेंगी, है ना, क्या क्या चीजें आपको अलग मिलेंगी उसमें, वो बात हो रही है। तो यहां पर एग्जाम में सीधे सीधे आ सकता है what are the characteristics of the modern modern large scale industry manufacturing industries. तो यहां पे आपको ये सारी जो पॉइंट्स हैं वो लिख देने हैं, ठीक है। तो जैसे पहले हम बात करें स्पेशलाइजेशन ऑफ स्किल्स, है ना, मेथड्स ऑफ प्रोडक्शन। अब यहां पे बात हो रही है स्किल्स के बारे में कि भाई किस तरीके से आप किसी भी चीज का प्रोडक्शन कर रहे हो, उसमें जो स्किल्स वगैरह लगती हैं उसके बारे में हम बात करेंगे, इनके बारे में डिटेल में बात करेंगे। फिर हम बात करें मैकेनाइजेशन के बारे में कि भाई कौन कौन से जो गैजेट्स हैं वो आप इस्तेमाल कर रहे हो अपने प्रोडक्शन के लिए। फिर हम बात करेंगे टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन के बारे में, किस लेवल पर। अब भाई टेक्नोलॉजी तो है, अब ऑब्वियसली बात है कि टेक्नोलॉजी जो है पुरानी हो जाती है, है ना। नई नई जो चीजें हैं आज के टाइम पर तो इनोवेशन बहुत बड़ी चीज है। इनोवेशन का मतलब ही क्या होता है कि आप न्यू न्यू एक्सपेरिमेंट कर रहे हो और नई नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं। आप देखोगे हर बीस पच्चीस साल में जो पुरानी टेक्नोलॉजीज होती है वो रिप्लेस कर जाती है, नई टेक्नोलॉजी जो होती है उनको रिप्लेस कर देती है, ठीक है, उसके बारे में बात हो रही है। फिर यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर एंड स्ट्रेटिफिकेशन की बात हो रही है। तो यहाँ पर बेसिकली किसकी बात हो रही है, यहाँ पर यहाँ पर जो है किस तरीके से जो होता है ना कि पूरे एक बहुत बड़ी जब एक इंडस्ट्री होती है तो पूरे एक ऑर्गेनाइजेशन को सेटअप करना होता है, आपको हर एक काम को जो है बांटना होता है, अलग अलग चीजों को जो है डिवाइड करना होता है, है ना, स्ट्रेटिफिकेशन उसे ही बोलते हैं। तो ये सारी चीजों की बात हो रही है। फिर यहाँ पे बात हो रही है किसके बारे में, अनइवन ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन। अब अब आप जब इंडस्ट्री देखोगे, किसी भी इंडस्ट्री का सेटअप देखोगे तो वो बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है कि वहां पर लेबर कितनी है, है ना, वहां पर क्या क्या रिसोर्सेज अवेलेबल है, वहां पे पावर है या नहीं है, पावर कट कितनी होती है। तो ये सारी चीजें देखोगे ना, ऑब्वियसली बात है जब आप कोई भी इंडस्ट्री खोलोगे तो ऑब्वियसली बात है वहां पे बहुत सारे जो फैक्टर्स हैं वो तो देखोगे, वहां पे लेबर की अवेलेबिलिटी है या नहीं है, स्किल्ड लेबर, अनस्किल्ड लेबर। आप ऐसा तो है नहीं कि जंगलों में जाके अपनी वो पूरा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को सेट करोगे, ऐसा नहीं है ना। जहां पर आपको सारी चीजें अवेलेबल होंगी वहीं तो आप अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को डालोगे ना, तो उसके बारे में यहां पर बात करेंगे हम, ठीक है। चलिए बहुत अच्छी बात है, हम एक एक करके थोड़ा सा जान लेते हैं इनके बारे में, छोटी छोटी टॉपिक्स है। तो सबसे पहले अगर हम बात करूं specialisation of skills in industries, तो भाई देखो किसी भी टास्क को करने के लिए, है ना, आपको क्या चाहिए होती है, एक स्किल चाहिए होती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप मान के चलो मेरा जो दोस्त है वो उसकी जो है शुगर मिल है, शुगर मिल है उसकी। अच्छा, शुगर मिल की हम बात करें तो वहां पे क्या होता है, वहां पे जो है बहुत सारे जो शुगर से रिलेटेड प्रोडक्ट्स जो होते हैं, शुगर केन से रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो वहां पे मैन्युफैक्चर किए जाते हैं। आप सोच के देखो, अगर मेरे फ्रेंड के पास उस चीज की नॉलेज नहीं है, अब वो कुछ जानता ही नहीं है, मतलब उसको शुगर मिल के बारे में, कैसे चीनी का जो पूरा प्रोडक्शन होता है, पूरी सप्लाई चेन के बारे में कुछ उसको पता नहीं है, कुछ भी पता नहीं है, तो वो उस बिजनेस को कैसे चला पाएगा। तो सबसे पहले क्या है भाई, स्पेशलाइजेशन स्किल्स इन इंडस्ट्री। जिस भी इंडस्ट्री में हो तो उसकी स्पेशलाइजेशन आपको देखने को मिलेगी, है ना। कोई भी पर्टिकुलर इंडस्ट्री की आप बात करोगे वहां पर आपको उसकी स्पेशलाइजेशन देखने को मिलेगी। क्यों क्यों होता है आप वहां पर देखोगे, क्योंकि एक टास्क को जो है रिपीटेडली वही किया जा रहा है, है ना। अब वो जो टास्क किया जा रहा है तो ऑब्वियसली बात है उसमें स्पेशलाइजेशन तो मिल ही जाएगा आपको। Let's say अगर मैं शुगर मिल की बात करूं तो शुगर मिल में मान के चलो दो चीजें बन रही हैं, एक तो जैगरी बन रही है, ठीक है, जैगरी बन रही है, या फिर आप बोल सकते हो शुगर बन रही है। अब वो ऐसा तो है नहीं कि वहां पर कल को जो है शू का प्रोडक्शन, शू बनाने, शू मैन्युफैक्चर होने लगेंगे वहां पे, या तो ऐसा नहीं होगा कि वहां पे जो है कल को जो दूसरी जो यूनिट है वो सेट हो जाएगी, कल को वहां पे जूट का प्रोडक्शन होने लगेगा, ऐसा तो है नहीं। अब वहां पे जब चीनी हो रही है, चीनी की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, तो ऑब्वियसली बात है चीनी की ही होगी वहां पे, शुगर की ही होगी। तो जब एक काम को आप आ, करते रहते हो, करते रहते हो, करते रहते हो, आपको सारी चीजें समझ में आ जाती हैं। जब एक काम को आप करते रहोगे, करते रहोगे, करते रहोगे, करते रहोगे, तो क्या होगा, उसमें स्पेशलाइजेशन आ जाती है। और ये आपकी लाइफ पे भी डिपेंड करता है। आप जो काम करते रहते हो ना कंसिस्टेंसी के साथ, तो उसमें आपको आपकी स्किल्स डेवलप हो जाती हैं, है ना। एक्सपीरियंस बहुत बड़ी चीज होती है। किताबी जो भाषा है ना, किताबी जो ज्ञान है, उससे ज्यादा जो आपकी रियल लाइफ का एक्सपीरियंस जो है वो बहुत जरूरी होता है, है ना। सर ज्ञान थोड़ा कम दो, पढ़ाने पे ध्यान दो, है सर ज्ञान बहुत देते हो आप, है ना, ज्ञान मत दिया करो, है ना। हमें पता है क्या सही है क्या गलत है, आप हमें इतना मत सिखाया करो। चलो कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत बीच बीच में ज्ञान दे देते हैं थोड़ा सा। इन सारी चीजों से तो आपको ना अपनी लाइफ में कुछ सीखने को मिलता है। अब ऑब्वियसली बात है स्पेशलाइजेशन स्किल्स की बात हो रही है, तो ऑब्वियसली बात है कि आप एक काम को रिपीटेडली करोगे तो ऑब्वियसली बात है उसमें आपको स्पेशलाइजेशन मिल जाएगी। बहुत ही अच्छी बात है। <clears throat> चलिए अब हम बात कर लेते हैं मैकेनाइजेशन की। अच्छा, मैकेनाइजेशन की हम बात करें तो what do you mean by mechanization? अब इसका सिंपल सा मतलब है कि देखो, आप जब भी किसी चीज की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो तो उसमें आपको बहुत सारे गैजेट्स चाहिए होंगे, है ना। अब यहां पे होता क्या है, यहां पे इंडस्ट्रीज टू इंडस्ट्रीज डिपेंड करता है कि वो कि, किस तरीके के जो गैजेट्स का इस्तेमाल कर रहा है। आप देखोगे बहुत सारी जो इंडस्ट्रीज होती हैं वो किसका, रोबोट्स का इस्तेमाल करती हैं, है ना। आप देखोगे आने वाले दस बीस साल में ऐसा बोला भी जा रहा है कि जितने भी रो, रोबोट्स वगैरह जो है ना वो बहुत आधी जॉब तो वही खा लेंगे। जैसे हम अभी एआई का बहुत सुन रहे हैं, एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, उसमें ऐसा बोला जा रहा है कि भाई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो आने वाले बीस, दस बीस सालों में, दस तो बहुत ज्यादा बता दी मैंने, पांच सालों में ही जो है आधी से ज्यादा जॉब चली जाएंगी। यहां तक कि जो कोडिंग वगैरह जो है वो भी एआई करेगी खुद, है ना। आप एक उसको डायरेक्शन दोगे, है ना, और वो पूरा जो है कोड आपको लिख के दे देगी। तो ऐसी ही चीजें सुनने में आती हैं। तो यहाँ पे डिपेंड करता है कि भाई आप जिस जिस फील्ड में हो आप, तो वहां पर किस तरीके की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। या तो वहां पे बहुत मॉडर्न गैजेट्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। Let's say अगर मैं बात करूं डेवलप्ड इकोनॉमीज का, यूएस की बात करूं, मैं ऑस्ट्रेलिया की बात करूं ना, जितने भी यूरोप के देश हैं, ब्रिटेन की मैं बात करूं, तो ये काफी डेवलप्ड है।
है ना। अब यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे ज्यादातर जो काम है ना ऑटोमेशन पे होते हैं, है ना। मतलब क्या है, वहाँ पे मशीन, मशीन वगैरह, बड़ी बड़ी मशीनें जो है वो लगी हुई हैं, वो काम करती हैं, उनको ऑटोमेशन पे लगी हुई हैं, मतलब उनको पूरा जो है फीड कर दिया गया है कि क्या क्या कितना कितना उनको प्रोड्यूस करना है, और एक मशीन को कंट्रोल करने के लिए दो या चार लोग होते हैं, बस ज्यादा लोग नहीं होते, है ना। ऐसा नहीं है कि बहुत सारे जो लोग हैं लगे हुए हैं, क्यों? क्योंकि मशीनें आ गई हैं और लॉन्ग टर्म में मशीन की जो कॉस्ट होती है वो कम हो जाती है थोड़ी सी, है ना, और एफिशिएंसी भी बहुत ज्यादा होती है। मतलब कम समय में बहुत ज्यादा प्रोडक्शन कौन करके दे सकता है, मशीनें करके दे सकती हैं। तो यहाँ पे उसी चीज की बात हो रही है, ठीक है ना। ऑटोमेशन की हम बात करें, है ना, without aid of human thinking during the manufacturing process is the advantage stage of the mechanization. अब मैकेनाइजेशन की हम बात करें तो उसका सिंपल सा मतलब है किस लेवल के आप जो गैजेट्स हैं वो इस्तेमाल कर रहे हो। तो आपको हर इंडस्ट्री में अलग अलग गैजेट्स जो है, अलग अलग मशीनें दिख जाएँगी। और इसका एक एडवांस वर्जन क्या हो जाता है कि भैया आपने क्या किया, आपने ह्यूमंस को रिप्लेस कर दिया, वो मशीनें जो है उन्होंने सबको जो है ह्यूमंस को रिप्लेस कर दिया, ह्यूमंस को हटा दिया, अब वो मशीनें जो है वो ह्यूमंस का काम कर रही हैं, ठीक है। तो ये एडवांस स्टेज हो जाती है। चलिए बहुत ही अच्छी बात है। अब बात कर लेते हैं टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन। अच्छा, अब यहां पे यह है कि भाई जो फॉर एग्जांपल ये इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री डिपेंड करता है कि इसको इनोवेशन की कितनी ज्यादा जरूरत है। Let's say बहुत सारी आईटी फील्ड्स में आपको इनोवेशन की बहुत जरूरत होती है, है ना। Let's say अगर हम बात करें जितना भी ये जो ऑनलाइन चीजें हैं, फॉर एग्जांपल इंस्टाग्राम, फेस, फेसबुक, है ना, स्नैपचैट वगैरह, तो इनको यार इनोवेशन की बहुत ज्यादा जरूरत है। सोच के एक्चुअली ये कोई मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर रहे हैं, लेकिन let's say मैं जस्ट अगर आपको दूं तो ये, ये भी एक billions of billions, trillions of dollars की कंपनीज हैं, है ना। गूगल की मैं बात करूं, जब से वो चैट जीपीटी आया है उसके बाद आप देखोगे कितना ज्यादा चेंजेस आए हैं। अब गूगल धीरे धीरे रिप्लेस कर रहा है, चैट जीपीटी जो है वो गूगल, गूगल ना गूगल को रिप्लेस कर रहा है वो, ठीक है। तो आपको किसी किसी फील्ड में ना बहुत ज्यादा इनोवेशन चाहिए होता है, टाइम टू टाइम आपको नई नई चीजें सीखनी पड़ती हैं, नई नई चीजों का, नई नई मशीनों का जो है आपको इनोवेशन करना पड़ता है, ताकि जो पुरानी जो टेक्नोलॉजी है उससे देखो पुरानी जो टेक्नोलॉजी है उससे बेहतर वाली टेक्नोलॉजी आएगी तभी तो इनोवेशन बोलेंगे ना हम उसको। इनोवेशन कैसे बोल सकते हैं कि जो पुरानी टेक्नोलॉजी है उससे कई गुना बेहतर टेक्नोलॉजी है, उससे जल्दी काम करके दे रही है, उससे, उससे अच्छा काम करके दे रही है, तो उसी चीज की जो है बात की जा रही है, ठीक है। तो technological innovation, latest technology is used and constant innovation is done to eliminate wastage, quality control, combat pollution and bring efficiency. तो भाई बहुत सारी चीजें होती हैं, बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं। जैसे इंडस्ट्रीज की हम बात करें तो आप देखोगे कि पॉल्यूशन एक बहुत बड़ा चैलेंज है। तो आप सोच के देखो कोई भी एक है उनका इंडस्ट्री का, उसने बहुत ज्यादा रिसर्च की, इंडस्ट्री में काम करता था पहले वो, उसने बहुत ज्यादा आर एन डी पे खर्च किया, रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे खर्च किया, और उसने एक ऐसा एक पूरी ऐसी मशीन बना दी जिससे पॉल्यूशन बिल्कुल नहीं होता, है ना। तो ये क्या बेसिकली ये इनोवेशन हो गया, है ना। उसने एक ऐसी मशीन बना दी जिससे जो है वेस्टेज कम होता है, है ना, बहुत कम वेस्ट होता है। उसने एक ऐसी मशीन बना दी इससे जो है पूरा तुम क्वालिटी कंट्रोल कर सकते हो। तो ये क्या इनोवेशन का पार्ट हो गया, ठीक है। अब मैं बात कर लेता हूं ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर एंड स्ट्रेटिफिकेशन। अब होता क्या भाई, जब कोई इंडस्ट्री बहुत बड़ी बड़ी होती है ना तो उसका पूरा स्ट्रक्चर तैयार हो जाता है। आप देखो हजारों लोग काम कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल रिलायंस इंडस्ट्रीज की हम बात करें, टाटा इंडस्ट्रीज की हम बात करें, बहुत सारी इंडस्ट्रीज हैं, इनमें हजारों बीस बीस तीस तीस हजार एम्प्लॉयज होते हैं इनमें, है ना, अच्छे खासे एम्प्लॉयज होते हैं। तो इनमें क्या होता है, पूरा एक स्ट्रक्चर डेवलप हो जाता है, पूरा आप जो है डिवीजन देखने को मिलेगा आपको, तभी तो उसको हम बोलते हैं organisation structure and stratification. Stratification का मतलब क्या है कि आपने डिवाइड कर दिया किसी चीज को, है ना, आपने पूरा जो है स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर्ड वे में जो है किसी चीज को डिवाइड कर दिया आपने, है ना। अब जैसे मॉडर्न मैन्युफैक्चरिंग की हम बात करें तो यहां पर कोई भी देखो मॉडर्न मैन्युफैक्चरिंग की अगर आज के टाइम पर हम बात करें, जो बड़ी बड़ी कंपनीज है जो मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रही है, है ना, लाइक पार्ले की हम बात करें तो यहां पर जो मैन्युफैक्चरिंग होती है ना प्रॉपर तरीके से मॉडर्नाइज होती है, एक एक चीज, मतलब ऐसा नहीं है कि तुम अपने हिसाब से करोगे, सारी चीजें लिखी हुई हैं, पूरा एसओपी लिखा हुआ है, आप उसी के अकॉर्डिंग जो आपको चलना पड़ेगा। तो पूरी चीजें जो है वेल डिफाइंड है, वेल स्ट्रक्चर्ड है, उसकी बात जो है की जा रही है, है ना। तो देखो आप characterised by the complex machine technology, extreme specialisation, division of labour, vast capital, large organisation and executive bureaucracy. तो प्रॉपर यहाँ पे क्या होता है, पूरा स्ट्रक्चर डिवीजन होगा, किसको क्या करना है उसको वही दिखा, मतलब किसको क्या करना है, क्या एक्टिविटी करनी है, वो ऑलरेडी डिफाइंड है, है ना। एक स्ट्रॉन्ग ब्यूरोक्रेसी होती है, पूरा कंट्रोल करने वाले लोग होते हैं, सुपरवाइजर होगा तुम्हारा, उसका भी मैनेजर होगा, उसका भी, मतलब पूरी एक हायरार्की होती है पूरी, है ना। तो ऐसे करके जो है पूरे प्रोडक्शन को कंट्रोल किया जाता है। तो ये सारे जो है यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक्स हो गए। अच्छा, लास्ट की हम बात करें, अब ये बहुत इंटरेस्टिंग है, अनइवन ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन। अच्छा, अनइवन का मतलब क्या होता है, जो एक जैसा ना हो। अब आप देखोगे कि इंडस्ट्रीज जो आपको हर जगह एक जैसी नहीं मिलेंगी, मतलब एक जैसी मतलब कि कहीं तो बहुत ज्यादा इंडस्ट्रीज होती हैं, कहीं बिल्कुल नहीं होती। तो इसका रीजन क्या है, बेसिकली यहाँ पर पूछा गया है कि भाई कहीं बहुत ज्यादा इंडस्ट्रीज है। फॉर एग्जांपल मैं बात करूं यूएस की, ऑस्ट्रेलिया की, जो जितने भी डेवलप्ड नेशन है, यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि बेसिकली इंडस्ट्रीज जहां पर है वो एक जगह पर ही है आपको। जैसे आप नोएडा आओगे, गुड़गांव आओगे, बैंगलोर आओगे, तो एक पार्ट होता है उनका, मतलब एक फेमस जगह होती है, जैसे आईटी सेक्टर, बैंगलोर को हम किस नाम से जानते हैं, आईटी, आईटी सेक्टर के नाम से जानते हैं बैंगलोर को, है ना, आईटी कैपिटल बोली जाती है वो। वहां पे जितने भी आईटी जो डिपार्टमेंट्स हैं सब वहीं, वहीं पर देखने को मिलते हैं, है ना। गुड़गांव में हो गया, है ना, इधर साइड थोड़ा नॉर्थ इंडिया में आओगे तो नोएडा हो गया, मुंबई चले जाओ आप, पुणे चले जाओ, हैदराबाद चले जाओ, तो कुछ सेंटर्स हैं, है ना। तो यहां पर हम बात करें ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन की हम बात करें तो भाई कोई भी इंडस्ट्री जो है सबसे पहले वहां पे वहां की जो ज्योग्राफी जो है वो बहुत डिपेंड करती है। ऑब्वियसली बात है, यहाँ पे किसकी बात की जा रही है कि भाई कोई भी इंडस्ट्री कहीं भी सेट होने वाली है तो उससे पहले कौन कौन से फैक्टर्स देखे जाते हैं यहाँ पर, उस चीज की जो है बात की जा रही है यहाँ पर, <clears throat> ठीक है। अच्छा अच्छा, कुछ जो इंडस्ट्रीज होती हैं, फॉर एग्जांपल जो मिनरल वाली जो इंडस्ट्रीज होती हैं, जो मिनरल को एक्सट्रैक्ट करती हैं, तो ऑब्वियसली बात है वो अपने, वो जो अपनी इंडस्ट्री जो जहां सेट करेंगे तो कहां करेंगे, ऑब्वियसली बात है वो अपनी इंडस्ट्री को वहीं सेट करेंगे जहां पर रिच मिनरल्स हैं, है ना, और जो अदर रिसोर्सेज हैं उसकी अवेलेबिलिटी भी है। ऑब्वियसली बात है कि जैसे मेरे को पता लगा किसी जगह पर जो मेरे को एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट करना है, अब जहां पर एल्यूमिनियम होगा वहीं तो मैं अपनी इंडस्ट्री उसके आसपास ही तो इंडस्ट्री लगाऊंगा। और एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम के अलावा भी बहुत सारे फैक्टर्स देखूंगा मैं कि वहां पे वाटर की अवेलेबिलिटी है, वहां पे लेबर की अवेलेबिलिटी है या नहीं है, वहां पे पावर की अवेलेबिलिटी है या नहीं है, ये सारी चीजें होती है ना। चलिए <clears throat> अच्छा, अब देखो ये जो इंडस्ट्रीज हैं, है ना, ये आप पूरी दुनिया का आप देखोगे ना, less than ten percent of the world land area, ये जो पूरी इंडस्ट्रीज है वो आप देखोगे ये less than ten percent of the land area, मतलब पूरे वर्ल्ड के लैंड एरिया की बात करें तो उसका टेन परसेंट ही कवर करते हैं। और वो भी आपको सबसे ज्यादा कहां देखने को मिलेगा, आपको जो डेवलप्ड नेशन है यहाँ पे अच्छी तरह से जो आपको इंडस्ट्रियलाइजेशन देखने को मिलेगा, है ना। जैसे हम फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर से कंपेयर करें तो एग्रीकल्चर का एरिया बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है, है ना, as compare to the manufacturing area जो जहां पर मैन्युफैक्चरिंग होती है, है ना। जैसे आपने मान के चलो एक बहुत बड़ा फील्ड है, गन्ने का फील्ड है, है ना, वहां पे बहुत ज्यादा आपने शुगर केन होगा, और आप देखोगे कि ऑब्वियसली बात है जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होती है वो इतनी ज्यादा जगह नहीं लेती। अब जैसे गन्ने की फील्ड तो बहुत बड़े बड़े होते हैं, तो जो एग्रीकल्चर लैंड जो है वो बहुत बड़ा है as compare to the manufacturing area, ठीक है, उसी की बात की जा रही है। चलिए <clears throat> अच्छा, अब यहाँ पर जो है, जहाँ पर इंडस्ट्रीज, ऑब्वियसली बात है, जहाँ पर इंडस्ट्रीज डेवलप होती हैं तो वो जो एक पूरा सेंटर बन जाता है, है ना, वहाँ पर इकोनॉमिक और पॉलिटिकल डेवलपमेंट भी होने लगता है और यहाँ पर अच्छी खासी आपको जो इकोनॉमिक और पॉलिटिकल पावर देखने को मिलेंगी। ऑब्वियसली बात है, देखो सोच के देखो, आज के टाइम पर मुंबई की बात करूँ मैं, है ना, मैं बात करूँ गुड़गांव की, मैं बात करूँ नोएडा की, अब ये यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर बहुत सारी इंडस्ट्रीज वगैरह है, बहुत सारे स्टार्टअप्स वगैरह यहाँ पे आपको मिलेंगे और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पूरी जो है चकाचौंध देखने को मिलेगी, है ना। ये जो रीजन है काफी डेवलप्ड है as compare to the other region of the India, है ना। ऐसा क्यों है? क्योंकि जहाँ पर, याद रखो हमेशा एक रूल है कि जहाँ पर इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा वहाँ पर अर्बनाइजेशन भी शुरू हो जाता है, वहाँ पे लोगों की इकोनॉमिक कंडीशन, इकोनॉमिक पावर आ जाएगी उनके पास में, तो वो सारी चीजें जो है वहाँ पर शुरू हो जाती है। <clears throat> चलिए, बहुत अच्छी बात है। अच्छा, अब देखो होता क्या है, अब यहाँ पर मेन जो इंडस्ट्रीज जो होती है उनका मेन एम क्या होता है, प्रॉफिट को कमाना, लॉस को मिनिमाइज करना और प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना ही मेन एम होता है। अब प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के लिए क्या करती हैं कि उस जगह जो है अपना सेटअप लगाएँगी, उस जगह सेटअप लगाएँगी जहाँ पर जो है खर्चा कम आए, खर्चा कमाए प्रॉफिट ज्यादा है। आप सोच के देखो कि ये जो जितनी वेस्टर्न कंपनीज है, फॉर एग्जांपल एप्पल वेप्पल की बात करूँ मैं, एप्पल वगैरह जो कंपनी है यहाँ पर ही सेटअप क्यों लगाती हैं, इधर ये जो हमारा ये जो साउथ ईस्ट एशिया जो है यहाँ पर ही मैन्युफैक्चरिंग यूनिट क्यों लगाती है, चाइना में, इंडिया में, है ना, बाकी जो फिलीपीन वगैरह में, यहाँ पर ही क्यों लगाती हैं? तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर जो कॉस्ट, जो पर प्रोडक्ट कॉस्ट बना कॉस्ट जो आती है वो बहुत कम होती है। अब वही जो अगर अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट अगर वो यूएस में सेट करते तो शायद खर्चा बहुत ज्यादा आता, समझ में आया ना। तो इनका मेन एम क्या होता है, इन इंडस्ट्रीज का मेन एम होता है प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना, और प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के लिए बहुत सारे फैक्टर्स को कंसीडर करते हैं। किसी भी मैन्युफैक्चरिंग सेटअप को लगाने से पहले बहुत सारे फैक्टर्स को सेटअप किया जाता है ताकि प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सके, ठीक है। तो उसके बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, मतलब कोई भी अगर इंडस्ट्री होगी उसकी लोकेशन, जब लोकेशन डिसाइड हो रही होगी तो उससे पहले कौन कौन से फैक्टर्स जो है वो कंसिडर किए जाएँगे, तो उसी की बात जो है यहाँ पर की जा रही है। तो देखो यहाँ पर बहुत सारे बहुत सारे फैक्टर्स हैं, है ना, बहुत सारे जो यहाँ पर फैक्टर हैं। तो सबसे पहली चीज क्या है भाई, एक्सेस टू द मार्केट. अरे access to the market, access to the market का मतलब क्या, सिंपल सी बात है भाई, आप जहाँ भी अपनी इंडस्ट्री लगा रहे हो तो आपकी जो इंडस्ट्री है उसकी डिमांड तो होनी चाहिए ना। मार्केट का मतलब क्या होता है, मार्केट का सिंपल सा मतलब होता है कि एक ऐसी जगह जहाँ पर कोई भी ऐसी चीज बिक रही है ना, उसकी डिमांड है, वहाँ पे लोग हैं उसको खरीदना चाहते हैं, वहाँ पर मार्केट क्रिएट हो जाता है। तो लेट्स से कि आपने जो है शुगर की मिल लगाई, अब शुगर मिल वहीं तो लगाओगे ना, यहाँ पर आसपास चीनी का आपको बहुत बहुत बड़े होलसेलर मिलेंगे आपको, फिर बेचोगे कहाँ पर? ऑब्वियसली बात है आपने चीनी की मिल लगा ली, आपने चीनी बना दी, अब कोई खरीदने वाला है ही नहीं, उसका मार्केट है ही नहीं। तो ऑब्वियसली बात है कि आप सबसे पहले इंडस्ट्री लगाने से पहले उसकी लोकेशन देखोगे कि भाई आप जिस जगह पर इंडस्ट्री लगा रहे हो तो उस जगह उस प्रोडक्ट की डिमांड कितनी है, समझ में आया? चलिए बहुत अच्छी बात है। दूसरे की बात कर लें हम, access to the raw material. अब ऑब्वियसली बात है, देखो आपने जो है गन्ने की खेती लगा ली कश्मीर में, आ, गन्ने की मिल लगा ली कश्मीर में, आपने गन्ने की मिल आपने कश्मीर में लगा ली। अब कश्मीर में आपको गन्ने कहाँ से मिलेंगे? ऑब्वियसली बात है आपको अगर गन्ने गन्ने की मिल लगानी है तो कहाँ लगाओगे? जहाँ पर गन्ने का प्रोडक्शन ज्यादा होता है, गन्ने की खेती ज्यादा होती है। गन्ने की खेती हमारे यूपी वाली बेल्ट में बहुत ज्यादा होती है, यूपी वाली जो बेल्ट है वहाँ पर आपको गन्ने की खेती अच्छे से मिलेगी। तो ऑब्वियसली बात है आपको जितनी भी बड़ी बड़ी गन्ने की मिल है, शुगर केन की मिल है, वो कहाँ मिलेंगी? वो आपको यूपी में ही देखने को मिलेंगी। अब ऐसा तो है नहीं कि आपने गन्ने की मिल लगाई है साउथ में या फिर आपने गन्ने की मिल लगाई है कश्मीर में, और आप जो है गन्ने कहां से लेके जा रहे हो, आप यूपी से लेके जा रहे हो, तो ऑब्वियस सी बात है जो आपका रॉ मटेरियल है, जहां से आप रॉ मटेरियल एक्वायर करोगे तो उसके आसपास ही तो आप क्या लगाओगे, अपनी गन्ने की मिल लगाओगे ना, ठीक है। चलिए बहुत अच्छी बात है। तो यहां पर क्या होना चाहिए, access to the raw material, मतलब यहां पर कोई भी अगर इंडस्ट्री लग रही है तो सबसे पहले उसको आसानी से वो जो रॉ मटेरियल है वो मिल जाए, ठीक है। चलिए बहुत अच्छी बात है। दूसरे की हम बात कर लेते हैं, <clears throat> हाँ, access to the agglomeration economies link between the industry. अब देखो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे एग्लोमरेशन इकोनॉमीज क्या होती है, इसको इसको पहले समझो। जैसा आपने देखा होगा है ना, जैसे मॉल में जाते हो ना, मॉल एक बहुत ही परफेक्ट एग्जांपल है एग्लोमरेशन इकोनॉमीज का। एग्लोमरेशन इकोनॉमीज का सिंपल सा मतलब होता है कि जहां पर आपको इकट्ठे सारे लोग मिल जाए, समझ में आया। जैसे आप मॉल जाते हो तो मॉल में आपको सब कुछ मिल जाता है, आपको वहां पे रेस्टोरेंट भी मिलेगा, आपको शॉपिंग के लिए भी मिल जाएगा, आपको कोई गैजेट्स लेना हो वो भी मिल जाएंगे आपको, तो एक ही जगह हर चीज अवेलेबल होती है, ठीक है। तो यहां पर आप जैसे आप देखोगे ना, जैसे मैं IT cell की बात करूं, जैसे आपको जितनी भी जैसे जितनी भी कंपनीज है बड़ी बड़ी जो IT cell companies जो है वो आपको आसपास ही मिलेंगी। ऐसा नहीं है कि एक इधर है एक उधर है एक इधर है एक उधर है, ऐसा नहीं होगा कभी। जैसे आपने देखा होगा कहीं भी आप जाते हो ना तो आपको एक जगह हल्दीराम मिलेगा, एक जगह आपको एक ही लाइन से मिलते हैं, एक जगह हल्दीराम, खाने पीने की चीजें सारी एक साथ होंगी, एक जगह आपको मैकडी मिलेगा, एक जगह आपको हल्दीराम, एक जगह आपको बीकानेर, है ना, एक जगह आपको मैकडी मिलेगा, एक जगह आपको बर्गर किंग मिलेगा, सारी चीजें जो है आपको एक ही जगह मिलेंगी। तो यहां पर वो जो टर्म होता है ना उसको हम क्या बोलते हैं, एग्लोमेरेशन। तो मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ, मान के चलो आपने शुगर मिल लगाई है ना, शुगर मिल जो है जो भी आपने सेटअप किया तो वहां पर आसपास कुछ है ही नहीं उससे रिलेटेड, है ना, कोई उससे रिलेटेड कोई भी चीजें है ही नहीं, तो आप वहां नहीं लगाओगे। आप सीधे सीधे बात क्या है, वहां पे जहां पे चीजों का एक्सेस होता है ना, कि ऑब्वियसली बात है लोगों को पता है कि भैया चीनी चाहिए, चीनी होलसेल में चाहिए, तो भाई वो जो मार्केट है ना वहां पर बहुत सारी मिले हैं, वहां पर आपको जो है चीनी मिल जाएगी। तो ऑब्वियसली बात है, तो आप ऐसी जगह तो ढूंढोगे ना जहां पर आप जैसे लोग काफी सारे मिल जाए, आपको काफी सारे लोग मिल जाए, तो वहां पर जब आप सेटअप लगाओगे तो वहां पर आपको लेबर भी आसानी से मिल जाएगी। क्यों? क्योंकि वहां पर आसपास ऐसा एनवायरमेंट है ना कि वहां पे सारी जो है चीनी की मिले ही है, तो आपको लेबर अच्छे से मिल जाएगी, रॉ मटेरियल अच्छे से मिल जाएगा। तो उसको हम बोलते हैं भाई access to the agglomeration economies, है ना, लिंक बिटवीन द इंडस्ट्री. तो भाई यहां पर एक लिंक होनी चाहिए, जो भी आपको रॉ मटेरियल है, है ना, जो भी आसपास की जो इंडस्ट्रीज है जो आपके लिए जरूरी है, उन सारों का लिंक होना चाहिए आपस में, ठीक है। उस चीज को हम क्या बोल देते हैं, एग्लोमरेशन ऑफ इकोनॉमीज। चलो बहुत अच्छी बात है। अच्छा, access to the transportation and communication, obvious सी बात है भाई। अब मान के चलो आपने शुगर केन की मिल लगा ली, मैं शुगर केन का एग्जांपल ले रहा हूं ताकि आप थोड़ा सा रिलेट कर पाओ। शुगर केन की मिल लगा ली आपने, है ना, आपने चीनी बनानी शुरू कर दी, चीनी आ रही है, जैगरी वगैरह सब कुछ आ रहा है। अब पता चले कि ट्रांसपोर्टेशन है ही नहीं, है ना, प्रॉपर जो एक पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डेवलप्ड ही नहीं हुआ, ट्रक वगैरह नहीं आ सकते, आपने एक ऐसी जगह इंडस्ट्री लगाई है जहां पर सड़कें बनी ही नहीं है, तो वो सारे फैक्टर्स भी होते हैं कि भाई वहां से जो है ट्रांसपोर्टेशन जो है किस तरीके से काम कर रहा है, है ना, कम्युनिकेशन किस तरीके से काम कर रहा है। तो हमेशा याद रखना, किसी भी इकोनॉमी को डेवलप करने के लिए, उसको आगे बढ़ाने के लिए ये दो चीजें बहुत जरूरी होती हैं। भाई अगर मैं नेपोलियन की बात करूं तो नेपोलियन जब रूल में था ना, तो उसने ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन को बहुत इंप्रूव करने की कोशिश की थी। क्यों? क्योंकि एक बार अगर ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन इंप्रूव हो गया तो आपकी इकोनॉमी अपने आप ही आगे बढ़ने लगेगी, आपका ट्रेड अपने आप ही आगे बढ़ने लगेगा। तो ये फैक्टर भी डिपेंड करता है। फिर हम यहाँ पे गवर्नमेंट पॉलिसीज की बात कर लेते हैं। गवर्नमेंट पॉलिसीज जो होती हैं वो भी बहुत डिपेंड करती हैं, है ना। अब जैसे होता है ना, कोई कोई जो एरिया होते हैं उनको हम स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो होती है गवर्नमेंट डिक्लेयर कर देती है। अब वहां पे क्या होता है, बहुत सारे टैक्स बेनिफिट्स वगैरह मिलते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल मान के चलो सरकार ने बोल दिया कि इधर जो है कोई भी गन्ने की मिल लगाएगा तो यहां पर जो है उसको एक साल तक टैक्स, दो साल तक टैक्स नहीं देना पड़ेगा, बिजली जो है वो थर्टी परसेंट डिस्काउंट में मिलेगी। तो भाई मैं अगर सारे फैक्टर्स को कंसिडर करूंगा और मेरे को लगा कि भाई हाँ अगर मैं यहां पर इंडस्ट्री लगाता हूं तो मुझे फायदा होगा, तो ऑब्वियसली बात है मैं वहां पर इंडस्ट्री लगाऊंगा। तो यहाँ पे जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज हैं वो भी एक फैक्टर होती है कि भाई किसी भी इंडस्ट्री की लोकेशन क्या होगी। अगर गवर्नमेंट बहुत सारे बेनिफिट्स दे रही है, है ना, बहुत सारे जो अलाउंसेस वगैरह दे रही है, तो ऑब्वियसली बात है वहां पे आपको ज्यादा इंडस्ट्रीज देखने को मिलेंगी, है ना। Access to the labour supply. अब लेबर सप्लाई की मैं बात करूं तो भाई आपको क्या चाहिए, आपको जो लेबर चाहिए। अब लेबर की मैं बात करूं तो लेबर दो तरह की होती है, एक तो स्किल्ड और एक अनस्किल्ड। तो लेब, लेबर की अवेलेबिलिटी है या नहीं है, लोग काम करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। पता चले आपने एक ऐसे बेहड़ में जो है इंडस्ट्री लगा ली है, वहां पर कोई किसी को कुछ काम करना आता ही नहीं है, तो वहां पे फिर काम कौन करेगा, पूरी मिल तो खाली रहेगी जब कोई इंसान नहीं होगा उसमें, ठीक है। तो आपको एक ऐसी जगह जो है इंडस्ट्री की लोकेशन डिसाइड करनी है जहां पर आपको स्किल्ड और अनस्किल्ड लेबर जो है अच्छे से मिल जाए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज है, access to the source of energy. Source of energy की हम बात करूं तो यहाँ पे पावर की बात हो रही है। अब पावर तो बहुत तरीके की होती है, पावर मतलब बिजली की बात हो रही है। अब पावर किस तरीके से आप लेना चाहते हो, पहले क्या था, पहले आप देखोगे पहले कोल का इस्तेमाल करते थे, लेकिन कोल से पॉल्यूशन बहुत होता है। कोल से बिजली बनाने वाली जो टेक्निक होती है ना, कोल से बिजली बनाई जाती है, कोल में बहुत ज्यादा एनर्जी होती है, है ना। हम हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी की बात करें, पानी की हम बात करें, हम बात करें सोलर, अब तो सोलर एनर्जी चल रही है कि भाई आपने जो है सोलर प्लेट्स लगा रखी हैं अपने रूफ पे और वहां से जो है आप पावर ले रहे हो, ठीक है। तो बहुत सारी एनर्जीज होती है। तो भाई पावर का सोर्स क्या है, अगर किसी भी जगह आप इंडस्ट्री सेटअप कर रहे हो तो वहां पे बिजली आएगी या नहीं आएगी। पता चले आपने पूरा पूरा सेटअप कर लिया, फिर बाद में आपको पता लगा भाई इन मशीनों को चलाने के लिए पावर तो है ही नहीं, है ना। तो आपको यह भी देखना पड़ेगा कि भाई जिस जगह आप इंडस्ट्री लगा रहे हो वहां पर पावर की अवेलेबिलिटी है या नहीं है, बिजली आती है या नहीं आती, ठीक है। तो ये सारे फैक्टर्स हो जाते हैं जो डिसाइड करते हैं किसी भी इंडस्ट्री की लोकेशन। अब हम बात करेंगे किसके बारे में, अब हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज के बारे में। अब होता क्या भाई, हमने अलग अलग बेसिस पे जो है हमने इंडस्ट्रीज को डिवाइड कर लिया। भाई इंडस्ट्रीज तो बहुत बहुत तरीके की होती हैं, बहुत अलग अलग तरीके की होती हैं, है ना। उनका साइज अलग होता है, है ना, उनका जो इनपुट होता है, रॉ मटेरियल जो होता है वो अलग होता है, ठीक है। उनके हम आउटपुट की बात करें, प्रोडक्ट की बात करें, वो अलग होता है। उनकी ओनरशिप की बात करें वो अलग होती है, है ना। तो अलग अलग इंडस्ट्रीज हैं, उनके अलग अलग टाइप है। तो हमने अलग अलग बेसिस पे, based on the size, based on the input raw material, based on the output, है ना, बेस्ड ऑन द ओनरशिप, तो हमने उसको इंडस्ट्रीज को अलग अलग पार्ट्स में जो है डिवाइड कर लिया। आपके आपकी जो बुक है एनसीईआरटी जो है, इसमें ये पूरा जो है पिक्चर जो है, ये पूरा चार्ट जो है दे रखा है, इसको हम जो है डिटेल में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलिए बहुत अच्छी बात है।
चलिए बहुत अच्छी बात है। <clears throat> अच्छा, सबसे पहले बात करते हैं भाई बेस्ड ऑन द साइज। अब बेस्ड ऑन द साइज की बात हो रही है तो किस किस साइज की बात हो रही है यहाँ पे? तो देखो बेस्ड ऑन द साइज की हम बात करें तो यहाँ पे साइज का सिंपल सा मतलब है किस अमाउंट में जो आपने कैपिटल, किस अमाउंट में आपने जो है पैसा लगा रखा है, है ना। आपके पास वर्कर्स कितने हैं जो आपके यहाँ पे काम कर रहे हैं, है ना, और आपका जो वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्शन है वो कितना है, मतलब आपके पास पैसा कितना है, कितना पैसा आपने उसमें लगा रखा है, आपके पास वर्कर्स कितने हैं, यही चीजें तो डिसाइड करते हैं ना साइज कितना बड़ा है। आप सोच के देखो, मैं बोलूं कि भाई मेरे इंडस्ट्री में आ, मेरे अगर मैं अपनी इंडस्ट्री की बात करूं तो वहां पे सौ से ज्यादा लोग हैं, तो आप बोलोगे कि हाँ यार आ, इसकी फैक्ट्री जो है काफी बड़ी होगी, पैसा वाला होगा। अब मैं बोलूं कि यार नहीं यार, हमारे घर वाले जो है आपस में घर घर के जो लोग हैं वही मिलकर जो है प्रोडक्शन करते हैं, वही मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। तो आप कहोगे कि यार घर पे ही है तो मतलब छोटी मोटी इंडस्ट्री होगी, छोटी इंडस्ट्री तो बोल नहीं सकते, इंडस्ट्री तो बड़ी होती है हमेशा, छोटा मोटा जो है काम इन्होंने किया होगा। तो उसके बेसिस पर हमने जो है अलग अलग कर लिया। जैसे हम बात करें सबसे पहला जो है हाउस होल्ड और कॉटेजेस, है ना, जो घर के घर में जो है प्रोडक्शन हो रहा है उसकी बात की जा रही है, घर के घर में मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। दूसरे की हम बात करें स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज की बात हो रही है यहाँ पर, है ना, और यहाँ पे बात हो रही है किसकी, लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज के बारे में, ठीक है। तो तीनों के बारे में जो हम बात करेंगे, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं हाउस होल्ड इंडस्ट्रीज और कॉटेज मैन्युफैक्चरिंग के बारे में। अच्छा, यहाँ पर अब देखो नाम से ही लग रहा है ना, हमेशा नाम पे चले जाओ करो कि भाई हाउस होल्ड और कॉटेज, मतलब यहाँ पे जो प्रोडक्शन है, यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग जो है वो बहुत ही स्मॉल लेवल पे हो रही है, है ना, स्मॉल लेवल पे हो रही है, मतलब यहाँ पर ज्यादा कुछ हो नहीं रहा। यहाँ पे यहाँ तो फैमिली के लोग ही आपस में काम कर रहे हैं, या फिर छोटे मोटे जो आर्टिशियंस वगैरह जो होते हैं लोकल के, वो क्या करते हैं, वही जो है मटेरियल्स लाते हैं, लोकल में उन्हें मटेरियल मिल जाता है और मटेरियल को लाके जो है क्या करते हैं, उनका ही जो है प्रोडक्शन करते हैं। और यहाँ पर मशीनों से काम नहीं होता, यहाँ पर उस लेवल पर, उस मास लेवल पर प्रोडक्शन नहीं हो रहा है कि उनको मशीनों की जरूरत पड़े, तो वो हाथों से जो है क्या करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। तो उसी की बात हो रही है, है ना। और सिंपल टूल्स का इस्तेमाल किया जाता है। और आप देखोगे यहाँ पर ज्यादातर फैमिली मेंबर्स की जो है हेल्प ली जाती है। मतलब मैंने बताया ना कि स्मॉल लेवल पर हो रही है, तो स्मॉल फैमिली मेंबर्स जो होते हैं वो यहाँ पर हाथ बट, हाथ बटाते हैं और आप देखोगे ऐसी प्रोडक्शन यहाँ पे चलता है, ठीक है ना। और यहाँ पर इसमें आप देखोगे तो इसमें कुछ ज्यादा जो है कैपिटल जरूरत नहीं होती, कैपिटल की ज्यादा जरूरत यहाँ पर नहीं होती है। तो ऐसे को हम क्या बोल देंगे, ऐसे को हम बोल देंगे हाउस होल्ड इंडस्ट्रीज। फॉर एग्जांपल आप देखोगे ना, वो जो बैम्बू के जो बैम्बू की स्टिक बनाते हैं, है ना, बैम्बू के जो जो बास्केट होती है वो बनाते हैं, तो ये घर पे ही काम होते हैं। अब ऐसा थोड़ा ना इसके लिए बहुत बड़ी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोली होगी, ठीक है, तो ये घर पे बनाते हैं। और बहुत सारे जो क्राफ्ट्स वगैरह जो होते हैं, क्राफ्ट्स वगैरह जो होते हैं ना, हाथ से बनी हुई जो चीजें होती हैं, जैसे <clears throat> घर में जो डेकोरेशन का सामान होता है ये भी क्राफ्ट में ही आ जाता है। तो ये सारी जो चीजें होती हैं ऑब्वियसली बात है लोग अपनी फैमिली के साथ मिलकर बनाते हैं, स्मॉल लेवल पर बनाते हैं, छोटी कैपिटल का इस्तेमाल करके और जो ट्रेडिशनल टूल्स होते हैं उनका इस्तेमाल करके। अच्छा, मैं अगर स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग की बात करूं तो उसमें थोड़ा सा एक, एक स्टेप ज्यादा है, है ना। तो यहां पर क्या होता है, यहां पर आप देखोगे सेमी स्किल्ड लेबर को जो एम्प्लॉय करते हैं, इसके यहाँ पर थोड़ा स्पेस आएगा बेटा, यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस आएगा, ध्यान देना, है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे आपको सेमी स्किल्ड लेबर मिल जाएंगे। अब यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे कुछ छोटी मोटी मशीन आपको जो है देखने को मिल जाएंगी, जो कि जो यहाँ पे काम होगा छोटे मोटे लेवल पर, स्केल पर जो है यहाँ पे आप देखोगे कि काम जो है किससे ऑपरेट हो रहा होगा, मशीन से ऑपरेट हो रहा होगा। और यहाँ पर कुछ जो लोकल रॉ मटेरियल जो है उसका इस्तेमाल किया जा रहा होगा और कुछ मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स का जो है इस्तेमाल किया जा रहा होगा। मतलब यहाँ पे ऐसा नहीं है कि मटेरियल के लिए हम बहुत दूर से कोई सामान मंगा रहे हैं, लोकली आपको सारा सामान मिल जाएगा और कुछ जो है मशीनों का यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा होगा। अब आप देखोगे स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग की हम जब बात करते हैं तो जैसे होता है ना, आपने देखा होगा वो जो फैन और जो पापे वगैरह आप खाते हो ना चाय के साथ में, जो मट्ठी वगैरह खाते हो, पापे खाते हो, और या फिर जो फ़ैन होते हैं, फ़ैन फ़ैन तो खाए होंगे आपने चाय के साथ में, है ना, चाय के साथ में बहुत अच्छे लगते हैं सुबह सुबह। तो भाई अगर उसकी हम बात करें तो आप वैसी यूनिट उनकी फैक्ट्री में जाना कभी, या फिर यूट्यूब पर कभी सर्च करके देखना, तो वो किसका पार्ट हो जाएगा, स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग का पार्ट हो जाएगा। तो उनके यहाँ पे कुछ मशीनें वगैरह भी, अवन वगैरह होते हैं बड़े बड़े, तो उसमें जो है उसको पकाते हैं, तो आप देखना, है ना। तो उसमें कुछ सेमी स्किल्ड लेबर्स होते हैं और रॉ मटेरियल वगैरह जो मैदा वगैरह होती है और जो भी मसाले वगैरह डाले जाते हैं आपस में लोकल से ले लेते हैं और पूरा बड़े स्केल पर जो है वो मैन्युफैक्चर करते हैं, ठीक है। और ये चीजें कहाँ देखने को मिलती हैं, तो भाई ये चीजें आपको इंडिया जो लाइक जो थोड़े से थोड़े से अंडर डेवलप्ड है, जैसे चाइना की हम बात करें, चाइना तो अब डेवलप्ड हो गया है ना, लेकिन फिर भी हम चाइना में काफी सारी आपको स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट देखने को मिल जाएंगी। तो चाइना की बात करूं, इंडोनेशिया की बात करूं मैं, ब्राजील, इंडिया, है ना, ये सब जो है यहाँ पर आपको जो है एक्सटेंसिवली जो है यहाँ पर आपको स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। अगर हम बात करूं लार्ज स्केल की, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की बात करूं तो तीसरा क्या है, तीसरा लार्ज स्केल है। अब लार्ज स्केल मतलब बहुत बड़े स्केल पर जो है हो रहा है। यहां पर हम क्या कर रहे हैं, यहां पर हर हर एक चीज इन्वॉल्व है, यहाँ पे आपका इनोवेशन इन्वॉल्व है, यहाँ पे बड़ी बड़ी मशीनें इन्वॉल्व है, यहाँ पे मे बी ऑटोमेशन भी इन्वॉल्व हो, यहाँ पे आपको स्पेशलाइज्ड वर्कर मिलेंगे, स्किल्ड वर्कर मिलेंगे, यहाँ पे आपको अनस्किल्ड भी मिलेंगे, आपको यहाँ पे एनर्जी की रिक्वायरमेंट आपको अच्छी खासी देखने को मिलेगी, अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट देखने को मिलेगा आपको। यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट, लार्ज कैपिटल में जो आपको इन्वेस्टमेंट यहाँ पर देखने को मिलेगा। क्लियर हुआ। अब ये जो लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज जो होती हैं ये कहां पर ज्यादातर पाई जाती हैं, कहां पर ज्यादातर होती हैं, तो जो डेवलप्ड नेशन होते हैं, लाइक यूएस की बात करूं, ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, लंदन, इंग्लैंड वगैरह, इनकी बात करूं तो यहां पर आपको अच्छे खासे जो यहां पर लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज देखने को मिल जाएंगी। क्लियर हुआ। अब यहां पे इसको भी हमने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, large scale manufacturing industries are divided into two parts, traditional large scale industries, ठीक है, regions and high technology large scale industry region. अब देखो यहां पे ट्रेडिशनल लार्ज स्केल इंडस्ट्री की हम बात करें तो यहां पे होता क्या है कि बेसिकली जो भी काम हो रहा होता है ना यहाँ पे, तो यहाँ पे लोग बहुत ज्यादा होते हैं, है ना। जैसे आप देखो कि ट्रेडिशनल लार्ज स्केल इंडस्ट्री में बहुत पहले से चली आ रही है, यहाँ पे मशीनों से भी काम होता है, लोग बहुत ज्यादा होते हैं यहाँ पे, यहाँ पे इतनी ज्यादा हाई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं हो रहा होता। लेकिन कुछ आप इंडस्ट्रीज देखोगे जहां पर हाई, जैसे जैसे बात करूं मैं high technology large scale industries जो है वो आपको सबसे ज्यादा कहां देखने को मिलेंगी, डेवलप्ड नेशन में। यहां पर जो मैक्सिमम काम जो होता है सेवेंटी टू एट्टी परसेंट जो काम होता है कौन करता है, वो मशीनें करती हैं। आप देखोगे पूरा ऑटोमेशन पे होगा, है ना, पूरे ऑटोमेशन, यहाँ पे जो मैकेनाइजेशन जो होता है, यहाँ पे जो गैजेट्स इस्तेमाल होते हैं ना, वो एक अलग ही लेवल के होते हैं, मॉडर्न होते हैं। यहाँ पर इंसानों की जरूरत पड़ती ही नहीं है, पूरा ऑटोमेशन पर लगा देते हैं और पूरा जो है काम होता रहता है। उनको पूरा उन मशीनों को पूरा कंट्रोल करने के लिए एक या दो लोग होंगे और प्रॉपर जो है वो बड़े लेवल पर, है ना, जो है उनको आप देखोगे पूरा जो मशीनें होती हैं वो प्रोडक्शन करती हैं, वो मैन्युफैक्चरिंग करती हैं। तो उसको हमने बोल दिया high technology large scale industries, है ना, रीजन। अब इन दोनों की हम बात करें, या जैसे हम अपने देश की बात करें, जैसे मैं इंडिया की बात करूं, अब इंडिया में पॉपुलेशन ज्यादा है, बहुत ज्यादा पॉपुलेशन है, लोग बहुत बेरोजगार हैं, तो यहाँ पे आपको ट्रेडिशनल लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज देखने को मिलेंगी, है ना। यहाँ पे लोग बहुत ज्यादा जो है काम कर रहे होंगे, नो डाउट मशीनें भी होंगी। लेकिन अगर मैं बात करूं high technology large scale industries की, जहां पर पॉपुलेशन कम होती है या फिर जहां पर पॉपुलेशन बहुत हाई अमाउंट पर काम करती है, फॉर एग्जांपल स्विट्जरलैंड की हम बात करें तो यहाँ पे लोग जो है बहुत हाई पे किया जाता है, यहाँ पे बहुत ज्यादा पे किया जाता है लोगों को, यहाँ पे पॉपुलेशन भी कम है, लोग काम भी नहीं करना चाहते छोटे मोटे, तो यहाँ पे आप देखोगे बड़े बड़े रोबोट्स वगैरह होते हैं, वो लगे होते हैं, पूरा काम जो ऑटोमेशन पे होता है, तो उसको भी हमने जो है डिवाइड कर लिया, ठीक है। चलिए बहुत अच्छी बात है। अब बात कर लेते हैं industries based on the input raw material. Input raw material की हम बात करें, है ना। अब रॉ मटेरियल जो है उसकी हम बात करें तो भाई कौन सा रॉ मटेरियल हम इस्तेमाल कर रहे हैं। अब देखो यहाँ पे सबसे पहला आ जाता है एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज, है ना। तो इन सबकी हम धीरे धीरे बात करेंगे। Agro based industries, food processing इसका ही पार्ट है, एग्रो का ही पार्ट है। फिर हम बात करेंगे एनिमल बेस्ड इंडस्ट्रीज, है ना, एग्री बिजनेस की हम बात करेंगे क्या होता है ये। फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज की हम बात करेंगे, केमिकल की बात करेंगे, एनिमल और मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज की हम बात करेंगे। इन सब की जो हम बात करेंगे ये किसका पार्ट है भाई, तो यहाँ पर हम जो भी इनपुट यूज कर रहे हैं, जो भी रॉ मटेरियल यूज कर रहे हैं चीजों का बनाने के लिए, है ना, कुछ आज जैसे मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो तो भैया कुछ ना कुछ तो इस्तेमाल कर रहे होगे ना बनाने के लिए, तो उसकी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे एग्रो इंडस्ट्रीज के बारे में। एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज इंडस्ट्रीज की हम बात करें, इन इंडस्ट्रीज में होता क्या है बेसिकली, तो यहाँ पर जो है हम जो भी फार्म से चीजें आती हैं, है ना, जो भी रॉ मटेरियल जो होता है कहां से आता है भाई, फार्म से आता है, है ना। अब उस वो जो फार्म से चीजें आ रही हैं उसको हम जो है क्या करते हैं, फिनिश्ड गुड्स में जो है कन्वर्ट करते हैं, है ना। फॉर एग्जांपल जैसे हम बात करें टी, कॉफी, कोकोआ, तो जैसे मैं टी की बात करूं, आप देखोगे चाय के बहुत बड़े बड़े बगान होते हैं। जैसे साउथ इंडिया में जाओगे नीचे साइड, आसाम वगैरह में चले जाओ, आसाम में आपको बहुत बड़े बड़े चाय के बगान मिलेंगे, और चाय के बगान के बगल में क्या होगा, एक बहुत बड़ी जो है एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट सेटअप होगी। मतलब वहां से वो पूरा जो है कलेक्ट करके लाते हैं, लीव्स जो होते हैं कलेक्ट करके लाते हैं और पूरा जो है उन्हें प्रोसेस करके जो है उसकी चाय बन जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर उसी की बात हो रही है। तो भाई एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज वही होती है कि यहाँ पर क्या होता है बेसिकली, हम फील्ड से जो है फील्ड से रॉ मटेरियल को जो है कन्वर्ट करते हैं, रॉ रॉ मटेरियल को कलेक्ट करते हैं और उसको जो है फिनिश्ड गुड्स में जो है कन्वर्ट करते हैं। क्लियर हुआ? जैसे हम ऑयल की बात करें, कॉफी की बात करें, कॉटन की हम बात करें, सिल्क की बात करें, तो यहाँ पर ये होता है। जैसे हम शुगर केन को भी इसमें ले सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब इसमें एक चीज और आती है भाई, फूड प्रोसेसिंग भी इसी का पार्ट है। अब फूड प्रोसेसिंग में क्या होता है कि फूड की जो फूड का जो फॉर्म है उसको हम चेंज कर रहे होते हैं। जैसे आपने देखा होगा वो जो कैन आता है, कैनिंग, है ना, कैनिंग का मतलब क्या होता है कि भाई हम जो है किसी भी फूड को कैन में पैक कर रहे हैं, उसमें हम पूरी एयर निकाल देते हैं, पूरा टेक्नोलॉजी का यूज करके, केमिकल्स वगैरह का यूज करके उसकी एयर वगैरह निकाल के हम जो है उसकी लाइफ लाइफ शेल्फ लाइफ को बढ़ा देते हैं, है ना। जैसे आप देखोगे ना उसकी जो शेल्फ लाइफ है एक या दो महीने बढ़ जाती है, तो वो जब आप खरीदने जाते हो तो उसमें लिखा होता है, एक्सपायरी डेट लिखी होती है कि within one month you have to use this product, ठीक है। तो ये इसकी बात हो रही है, है ना। तो हम यहाँ जैसे प्रोड्यूसिंग द क्रीम, क्रीम की हम बात करें तो अमूल की क्रीम आती है ना, तो पूरी उसकी शेल्फ लाइफ होती है कि भाई एक डेढ़ महीने पंद्रह बीस दिन उसको इस्तेमाल कर सकते हो आप। तो इसको क्या बोलते हैं, फूड प्रोसेसिंग बोलते हैं। मतलब हम इसमें जो जो मेन एम जो होता है ना वो होता है फूड की एक तो फॉर्म चेंज करना प्लस उसकी शेल्फ लाइफ को बढ़ाना, ठीक है। तो जितने भी प्रोडक्ट्स आपको मिलते हैं वो पूरा जो है आप उसमें आप, आपको जो है फूड प्रोसेसिंग देखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए अब मैं बात करूं एग्री बिजनेस के बारे में। अच्छा, अब ये क्या होता है, अब इसमें जो कॉमर्शियल फार्मिंग देखने को मिलेगी, मतलब फार्मिंग तो हो रही है लेकिन एक बहुत बड़े स्केल पर हो रही है, है ना। जैसे हम बात करें, जैसे आप देखोगे टी प्लांटेशन बड़े बड़े होंगे, टी फैक्ट्रीज बड़ी बड़ी होंगी, तो, तो टी प्लांटेशन के पास में जो आपको बहुत बड़ी टी फैक्ट्री मिल जाएगी। अच्छा, एग्रो बेस्ड में क्या हो रहा है भाई, एग्रो बेस्ड में हम सिंपल सा करें, क्या कर रहे हैं हम, सिंपल सा कर रहे हैं हम, हम बेसिकली जो फार्म के प्रोडक्ट्स हैं, है ना, जो फार्म के प्रोडक्ट्स हैं जो हमें फील्ड पे मिल रहे हैं, उनको हम जो है फिनिश गुड्स में कन्वर्ट कर रहे हैं। और यहाँ पर ये भी एग्री बिजनेस भी सेम ही है, ज्यादा जो है इसमें, इसमें बेसिकली क्या हो रहा है, कॉमर्शियलाइजेशन हो रहा है। इसमें हमने बहुत बड़े स्केल पर जो है, है ना, लाइक जैसे टी की हम बात करें, टी प्लांटेशन की हम बात करें, तो एक बहुत बड़े, देखो मैं टी प्लांटेशन की अगर बात करूं तो टी प्लांटेशन जो होता है बहुत बड़े स्केल पर होता है, है ना। और वहां पे आप देखो कि पास में जो है वहां पे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होती है, तो वो लीव्स को प्रोसेस करके, लीव्स जो होती हैं उसकी पत्तियां जो होती हैं उसको प्रोसेस करके जो है चाय पत्ती बना देती हैं या फिर कॉफी बना देते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज होंगी। अब जहां पे मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री, इंडस्ट्रीज की बात हो रही है, तो मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज कौन सी इंडस्ट्रीज होती हैं जो लाइक मिनरल्स को यूज करती हैं। अब मिनरल्स भी दो तरह के होते हैं, आपने सुना होगा, मिनरल्स दो तरह के होते हैं, फेरस मिनरल और नॉन फेरस मिनरल। अब फेरस की हम बात करें तो भैया उसमें जो है आयरन वगैरह यूज होता है, आयरन है ना, आयरन कंटेंट होता है फेरस वाले मिनरल्स में। और नॉन फेरस की हम बात करें तो उसमें एल्यूमिनियम वगैरह को यूज करते हैं, एल्यूमिनियम हो गया, कॉपर हो गया, तो इसमें जो है आयरन नहीं होता। तो ये जो इंडस्ट्रीज होती हैं इसको हम क्या बोलेंगे, मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज बोलेंगे। क्लियर हुआ? चलिए, mineral based industries, mineral based non metallic industries are of cement and pottery. अच्छा, अब यहाँ पे बहुत सारी इंडस्ट्रीज ऐसे भी होती हैं जो मिनरल्स को तो यूज कर रही हैं लेकिन वो नॉन मेटेलिक नेचर की हैं, यानी कि ना तो वो फेरस है ना नॉन फेरस है, वो उसमें जो है आपको कोई भी मेटल देखने को नहीं मिलेगा। अब इसमें कौन सी चीज आ जाएंगी, तो आपको देखो यहाँ पे इसमें आपको देखो सीमेंट देखने को मिल जाएगा। अब सीमेंट जो है, सीमेंट इज अ मिनरल है ना, वो आपको जमीन से ही मिलता है, तो वो आप नेचर से ही एक्सट्रैक्ट करते हो। अगर मैं बात करूं सीमेंट की, है ना, अगर पोट्री की हम बात करें तो ये भी क्या, ये भी एक तरह का क्या है, मिनरल। तो ये ये सारी जो चीजें हैं ना वो क्या है, वो मिनरल्स हैं। और ये मिनरल्स कैसे हैं, तो ये नॉन मेटेलिक नेचर के हैं, इसमें मेटल नहीं होता। तो ये सारी चीजें हो गई। बाकी अगर मैं केमिकल बेस्ड इंडस्ट्रीज की बात करूं तो यहां पर क्या होता है, यहां पे बेसिकली केमिकल मैक्सिमम जो इस्तेमाल होता है केमिकल्स का होता है। लाइक सल्फर की बात करूं, सॉल्ट, पोटाश, है ना, मिनरल ऑयल की हम बात करें, है ना, पेट्रोकेमिकल हो गया। अब इनका इस्तेमाल हम क्या करते हैं, किसमें करते हैं, तो आप देखोगे ना, जैसे जो सिंथेटिक फाइबर की जो चीजें होती हैं, आपके घर में जो भी इस्तेमाल होता है ना, फाइबर की जो चीजें इस्तेमाल होती हैं उसमें इन केमिकल्स का इस्तेमाल होता है। प्लास्टिक को बनाने में, है ना, केमिकल्स का इस्तेमाल होता है। तो आप देखोगे इन सारी चीजों को जो है बनाने में, जो भी प्लास्टिक की आपके घर में जो भी चीजें मिल रही है, फाइबर की जो भी आपको चीजें मिल रही है, उसमें उसमें जो है इन सारे केमिकल्स का जो है आपको इस्तेमाल देखने को मिल जाएगा। पेंट वगैरह जो होता है, पेंट आता है, पेंट, है ना, बहुत तमाम चीजें होती हैं। फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज की हम बात करें तो इसमें जो भी सामान जो यूज होता है वो फॉरेस्ट, यानी कि वो जो वुड्स होती हैं, लकड़ियां वगैरह जो होती हैं, उनका इस्तेमाल आपको ज्यादा होगा। यानी कि जो भी फॉरेस्ट में जो भी हमें मटेरियल मिलता है वो सारे प्रोडक्ट जो है इसमें इस्तेमाल होते हैं। फॉर एग्जांपल टिम्बर की लकड़ी, वुड है, बैम्बू, ग्रास, है ना, ये सारी जो चीजें हैं वो यहाँ पे आपको जो है देखने को मिल जाएंगी। अच्छा, अब लास्ट की हम बात करें एनिमल बेस्ड इंडस्ट्रीज की। अब इसमें क्या होता है, इसमें हम जो है एनिमल प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं, है ना, जिसमें क्या क्या आ जाएगा, लेदर आ जाएगी। लेदर, भाई लेदर जो है आप देखो जानवर को मारते हो, उसकी लेदर, उसकी जो खाल होती है उससे जो है लेदर बनाते हो। वुलन की हम बात करें, है ना, शीप वगैरह जो होती है इनसे वूल निकाला जाता है। टेक्सटाइल की हम बात करें, आइवरी की हम बात करें, तो ये सारी जो चीजें है ना, जैसे होता है ना बहुत सारी चीजें जो बिकती हैं, हाथी के दांत वगैरह हो गए, ये सारी चीजें हो गई, है ना, तो ये सारी जो चीजें हैं उसको हम क्या बोल देंगे, एनिमल बेस्ड इंडस्ट्रीज बोलेंगे। यानी कि जो भी चीज हम एनिमल से एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं वो इसमें आ जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये हमारा क्या था भाई, ये हमारा था बेसिकली <coughs> किसके बारे में? तो ये हमारा था industries based on the input raw material. ठीक है, अब आता है भाई इंडस्ट्रीज बेस्ड ऑन आउटपुट। अब भाई इनपुट हमने डाल दिया, रॉ मटेरियल हमने डाल दिया, अब आउटपुट की हम बात कर लेते हैं। अब देखो होता क्या है कि कुछ इंडस्ट्रीज ऐसी होती हैं जो क्या करती हैं, जो दूसरे दूसरी चीजों को बनाने में इस्तेमाल होती हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे हम बात करें कुछ जो नट बोल्ट्स वगैरह जो होते हैं, अब ये बनते किससे हैं, ये बनते किससे, आयरन वगैरह से बनते हैं। अब इनको जो है, इनका इस्तेमाल आप किसी दूसरे प्रोडक्ट में कर रहे हो, है ना, समझ रहे हो ना। उन ये पहले से क्या होते हैं, पहले से आउटपुट है, है ना, ये पहले से बन चुके हैं, लेकिन इनका इस्तेमाल जैसे नट बोल्ट की हम बात करें, अब ऑब्वियसली बात है नट बोल्ट के बनाने का इस्तेमाल जो आप गाड़ी के लिए करते हो, बहुत तमाम चीजों के लिए करते हो। अब वो वो तो वो खुद वो खुद में एक वो जो भाई वो आयरन से बने हुए हैं ना, वो नट बोल्ट किससे किसके बने हुए हैं, आयरन स्टील से बने हुए हैं। अब उस उस रॉ मटेरियल का इस्तेमाल जो आप किसी दूसरे रॉ मटेरियल को बनाने में कर रहे हो, तो वैसे जो प्रोडक्ट्स है वो इसमें आएंगे। ठीक है, क्लियर हुआ। तो the industry whose product are used to make other goods using them as a raw material, मतलब जैसे हम बात करूं नट बोल्ट, अब नट बोल्ट की हम बात करें वो आप लाते हो, अब वो एज ए तो वो तो भाई कहीं से ऑलरेडी बन के आ रहे हैं, उनका आउटपुट निकल चुका है, लेकिन आप उन नट बोल्ट्स को किसी दूसरे प्रोडक्ट को बनाने के लिए एज अ रॉ मटेरियल की तरह यूज कर रहे हो। जैसे कार की हम बात करें, आप कहीं से आप नट बोल्ट लाए, ठीक है, अब वो नट बोल्ट जो है वो वो उस कार के लिए क्या है, वो तो कच्चा माल है ना, लेकिन वो कहीं से तो भाई उनका आउटपुट निकल चुका है ना, वो कहीं से बन चुके हैं, उनका नट बोल्ट्स भी किसी कंपनी ने बनाए होंगे और, और बना के तुम्हें दे दिए, लेकिन वो तुम्हारे लिए क्या है, वो कच्चा माल है तुम्हारे लिए, वो उनके लिए आउटपुट है, वो तुम्हारे लिए कच्चा माल है, वो रॉ मटेरियल है वो। उसको जब आप गाड़ी वगैरह में फिट कर दोगे, पूरी गाड़ी बना दोगे, उसके बाद वो होगा ना फिनिश्ड गुड्स, तो उसकी बात हो रही है, है ना। और इसमें कुछ आपके कंज्यूमर गुड्स भी आ जाते हैं जो आप जो है सीधा जो है सीधा कंज्यूम करते हो, ठीक है ना, जो सीधा मैन्युफैक्चर हो गया सीधा कंज्यूम करते हो। फॉर एग्जाम्पल ब्रेड वगैरह की बात करें, टी की बात करें, बिस्किट की हम बात करें, तो सीधा जो है आप कंज्यूम करते हो, है ना, which is consume directly by the consumer. तो ऐसे गुड्स जो है आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। चलिए अब industries based on the ownership. Ownership की हम बात करें, यानी कि कोई भी सेक्टर जो है उसकी ओनरशिप, मतलब कौन है उसका मालिक, उसकी बात हो रही है। तो यहाँ पे सबसे पहले आता है पब्लिक सेक्टर। अब पब्लिक सेक्टर की हम बात करें, इसमें जो पब्लिक जो कंपनीज होती हैं, जो गवर्नमेंट कंट्रोल करती है, वो सारी कंपनीज जो है वो आपको इसमें देखने को मिल जाएंगी, है ना, सेल बेल घेल वगैरह। इनमें जो मैक्सिमम जो शेयर्स होते हैं किसके होते हैं, गवर्नमेंट के होते हैं। प्राइवेट की बात करें तो प्राइवेट में जो ओनरशिप होती है वो किसकी होती है, किसी इंडिविजुअल की होती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं बात करूं रिलायंस इंडस्ट्रीज की, कौन है भाई, मुकेश अंबानी, है ना, अनिल अंबानी, है ना, धीरूभाई अंबानी की हम बात करें वो तो गुजर गए। जैसे मैं बात करूं अदानी की बात करूं, एलोन मस्क की बात करूं, है ना, तो ये सब कौन है, ये सब जो है प्राइवेट सेक्टर के जो है मालिक है, ठीक है, इनको प्राइवेट इंडस्ट्रीज जो है कंट्रोल करते हैं। ज्वाइंट की हम बात करें तो इसमें होता क्या है, बेसिकली ज्वाइंट में जो है आप देखोगे आधा कुछ पार्ट जो है गवर्नमेंट का होता है, कुछ पार्ट जो है प्राइवेट का होता है। फॉर एग्जांपल मैं बात करूं मेट्रो की, दिल्ली मेट्रो की हम बात करें तो आप देखोगे शायद 51% शेयर जो है गवर्नमेंट के हैं शायद, और बाकी के जो शेयर्स हैं वो प्राइवेट कंपनीज के हैं। तो आप देखोगे तो इसमें क्या होता है, इसमें ज्वाइंट ज्वाइंट होता है, ज्वाइंट सेक्टर होते हैं, मतलब इसमें दोनों की ओनरशिप जो है आपको देखने को मिलती है, पब्लिक प्लस प्राइवेट दोनों की जो है ओनरशिप देखने को आपको मिलेगी। अच्छा, concept of high technology industry. अब हाई टेक्नोलॉजी इंडस्ट्रीज का कॉन्सेप्ट क्या होता है? अब सिंपल सा होता है, इसमें बहुत हाई लेवल की जो है आप देखोगे एडवांस साइंटिफिक टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है, बड़े बड़े इंजीनियर्स वगैरह हाई हायर किए जाते हैं। इसका सबसे परफेक्ट एग्जांपल मैं बताऊंगा आपको, जो एलोन मस्क जो है ना, उनकी जो स्पेस वाली जो कंपनी है उसमें देखो भाई कितने हाई लेवल का जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल किया उन्होंने, कितने हाई लेवल, मतलब रॉकेट को वो रीयूज कर सकते हैं। अब सोच के देखो कितना जो आर एन डी में खर्च किया होगा, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में स्पेस एक्स नाम है जो उनकी कंपनी का, स्पेस एक्स, तो कितना पैसा लगा होगा। तो ऐसी कंपनीज में बहुत ज्यादा जो है साइंटिफिक नॉलेज लगती है, है ना, बहुत ज्यादा जो है यहाँ पे आपको इंजीनियरिंग रिसर्च की जरूरत पड़ती है, आर एन डी की जरूरत पड़ती है, हाई स्किल्ड स्पेशलिस्ट चाहिए होते हैं आपको, है ना, जिनको आपको बहुत अच्छा खासा अमाउंट जो है पे करना पड़ता है। और एक जो होता है ना, एक व्हाइट कॉलर जॉब जो होती है, है ना, वो जो है वो जो है आपको वैसे लोग रखने पड़ते हैं ताकि जो है जो ब्लू कॉलर वाले जो लोग हैं उनकी जो जॉब को हटा, उनको हटा सके, outnumber the production of the labour blue collar. अब यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे रोबोटिक्स है ना, computer aid design and manufacturing का इस्तेमाल किया जाता है। New chemicals and pharmaceuticals are the example of these industries. भाई जो ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जो स्पेस से रिलेटेड है, फार्मास्यूटिकल से रिलेटेड है, जिसमें जो है हाई टेक लोग चाहिए होते हैं, एक व्हाइट कॉलर जॉब, यानी कि जो जैसे होता है ना आईआईटीएंस को हायर करते हैं लोग, आईआईटीएंस को जो एमआईटी से आए हैं, जो हार्वर्ड से पढ़ के आए हैं, बढ़िया तरीके से उन्होंने जिन्होंने इंजीनियरिंग करी है, अच्छा खासा इनको एक्सपीरियंस होता है, ऐसे लोगों को जो है ये लोग हायर करते हैं, ठीक है। अच्छा, high tech industries which are regionally concentrated, self sustained and highly specialized are called the technopolis. तो भाई यहाँ पे किसकी बात हो रही है? टेक्नोपोलिस की बात हो रही है। ये जो टर्म्स है ना, ये याद कर लेना, टेक्नोपोलिस वगैरह, ये आपके एमसीक्यूज की फॉर्म में आ सकते हैं। तो यहाँ पे बोला जा रहा है high tech industries which are regionally concentrated, self sustained and highly specialized. तो ऐसी ऐसे को हम क्या बोल देते हैं, ऐसी ऐसी इंडस्ट्रीज को हम बोल देते हैं टेक्नोपोलिस। मतलब जो हाईली बहुत ज्यादा, मतलब जैसे आप देखो ना बहुत ज्यादा हाई टेक्निकल जो इंडस्ट्रीज जो होती हैं, जिसमें आप देखोगे बहुत ज्यादा टेक्निकल नॉलेज लगती है, बहुत ज्यादा आपको हायर जो व्हाइट कॉलर वाले जो जॉब्स जो हैं, व्हाइट कॉलर जो जॉब्स होती हैं, जो ऐसे लोग होते हैं जो बहुत ज्यादा हाईली स्किल्ड होते हैं, ऐसे लोगों को आप रख रहे, रख रहे हो आप, तो ऐसी इंडस्ट्री को आप देखोगे सेल्फ सस्टेन्ड जो इंडस्ट्री है, है ना, सेल्फ, वहां पे आपको बहुत ज्यादा हाईली स्पेशलाइज्ड लोग मिलेंगे। तो ऐसी आप इंडस्ट्री को क्या बोलते हो, आप ऐसी इंडस्ट्री को जो है टेक्नोपोलिस, टेक्नोपोलिस बोल देते हो, ठीक है। तो ये टर्म जो है एग्जाम में आ सकता है, तो ये बहुत अलग अलग टर्म जो है वो आपको याद रखने पड़ेंगे ताकि एग्जाम में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। चलिए, तो बहुत अच्छी बात है। तो ये सारी चीजें आपको, ये मैंने आपको थोड़ा चार्ट की फॉर्म में लिख दी है, तो आप देख के पढ़ लेना, समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। तो I hope आपको इतनी चीजें वो बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होंगी, है ना, इतनी सारी चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हो गई हैं। चलिए तो भाई एंड करते हैं इस क्लास को, और आ, नहीं अभी एंड तो नहीं है, खैर अभी तो एंड नहीं है <laughs> चलो कोई बात नहीं, एंड करते हैं भाई इस क्लास को, और आ, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।